अच्छा रिकॉर्डिंग स्टार्टेड, प्लीज कंफर्म करो सर एक बार।
हाँ सर।
ओके सर, ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं इकोनॉमिक्स क्लास। अच्छा देखो सर, मैंने इकोनॉमिक्स का ये जो टॉपिक चल रहा है ना, इससे पहले मैंने इसका एक ही क्लास किया है, मैंने शायद सबको शेयर नहीं कर पाया एक्चुअली। अच्छा एक बात कर दूं सर, मैम का जो क्लास है ना सर, वो I think अगला दो चार दिन थोड़ा ऑफ ही रहेगा, क्योंकि मैम को रिकवर में टाइम लगेगा, फीवर थोड़ा ज़्यादा ही है। तो अकाउंट्स एंड मैथ्स रिलेटेड जो भी क्लासेस है ना, वो I think इस हफ्ते में थोड़ा दिक्कत होगा। नेक्स्ट वीक ऑनवर्ड्स मैम का क्लास एज पर शेड्यूल होगा, जिन लोगों का मैम का क्लास रहता है लाइक अकाउंट्स का as well as maths stats का। सो, बाकी मेरा जो क्लासेस रहेगा लाइक लॉ का, इकोनॉमिक्स का, ठीक है, और कोई भी क्लास ऐड होगा तो मैं बता दूंगा, ठीक है। तो मैं एक बार बोल दिया तो I hope आप समझ रहे हो, ठीक है। शेड्यूल के हिसाब से I think next week onwards ठीक ठाक हो जाएगा। अच्छा तो इकोनॉमिक्स में आज मैं आपको क्या बताऊंगा सर? सर आज एक्चुअली डिमांड का चर्चा चल रहा है, तो मैं डिमांड पे ही बात करूंगा। हो सकता है आप में से बहुत सारे लोग स्कूल लेवल में इकोनॉमिक्स में पढ़ा होगा, या फिर ना भी पढ़ा हो तो भी चलेगा, ठीक है। जरूरी नहीं है कि कोई प्रायर नॉलेज लेके आए, क्योंकि हम लोग स्क्रैच से ही बात करते हैं। तो जस्ट इससे पहले मैंने डिमांड रिलेटेड जो बात कहा था लास्ट वीक, मैं क्लास शेयर कर लूंगा सर, बट एक बार शेयर करने से आप लोग एक बार गो थ्रू करके रखिएगा, थोड़ा इजी हो जाएगा, क्योंकि क्लास में जिस तरह का डिटेल्स चर्चा होता है वो काफी इंपॉर्टेंट होता है सर। तो सर डिमांड रिलेटेड क्या बात मैंने कहा था सर, इकोनॉमिक्स सब्जेक्ट जो है ना, ये सब्जेक्ट बेसिकली मैं अगर सिंप्लीफाई करके बताऊं तो ये सब्जेक्ट मनी मेकिंग सब्जेक्ट है, पैसा बनाने का पेपर। सर ये कैसा बात कर लिया आपने, ऐसा तो आज तक नहीं सुना सर। आज तक तो बहुत सारे चीज हम लोगों ने नहीं सुना, नहीं देखा, तो फिर क्या है वो है नहीं। बट मैं जेन्युइन बात कर रहा हूँ। जैसे लोग गूगल सर्च करता है ना, how to become rich, ठीक है, तो रिच बनने का जो सीक्रेट है वो इकोनॉमिक्स के अंदर रखा हुआ है सर। ये बात मैं बार बार बोलता हूँ, ऐसा नहीं कि मैं फर्स्ट टाइम बोल रहा हूँ, ये रिपीट टेलीकास्ट चलता रहता है। How to become rich या how to make money, ठीक है, चाहे फास्ट मनी हो या स्लो मनी हो या फिर सस्टेनेबल मनी हो, जो भी, इसका सीक्रेट जो है वो इकोनॉमिक्स सब्जेक्ट के अंदर है। और इकोनॉमिक्स रिलेटेड जो फर्दर सब्जेक्ट आएगा जैसे फाइनेंस का पेपर, ये सब में और एडवांस लेवल में, या स्टॉक मार्केट रिलेटेड पेपर, ठीक है, उसमें और डिटेल्स में बताया जाता है कि कोर एरिया में, बट मेन जो एरिया है वो इकोनॉमिक्स ही है, जहां से एक्चुअली किसी भी बिजनेस का, किसी भी कंट्री का, ठीक है, मेनली तो कंट्री रिलेटेड बात ज्यादा होता है, ठीक है, कंट्री रिलेटेड बात ज्यादा होता है सर। तो ये basically how to make money मतलब मनी मेकिंग सब्जेक्ट है, वेल्थ मेकिंग पेपर है। चलो स्क्रीन शेयर कर लेता हूँ।
मेरा जो नोट्स है इकोनॉमिक्स का मैं आप सभी को शेयर कर लूँगा। एक सिंप्लीफाइड Micro Economics का नोट्स है सर, ठीक है। मैं धीरे धीरे शेयर कर लूँगा सभी के साथ, जिनके पास ऑलरेडी है ठीक है, जिनके पास नहीं है उनको आगे आगे कर लूँगा। तो मैं अभी बात कर रहा हूँ sir theory of demand and supply पे, ठीक है। इसमें मैंने डिमांड के बारे में बातचीत करना स्टार्ट किया। तो जस्ट मैंने last week law of demand का हल्का सा इंट्रोडक्शन दिया, ये लॉ ऑफ डिमांड क्या है और डिमांड कर्व कैसे ड्रॉ करते हैं। तो लॉ ऑफ डिमांड क्या है, क्यों है, किस लिए है, इसका अगर मैं सिंपली दो चार बात कर लूं एक बार, रिपीट हो जाएगा, थोड़ा रिवाइज हो जाएगा सर। फिर एक केस स्टडीज भी करना है, ठीक है सर। केस स्टडीज, हाँ सर केस स्टडीज मैं करता हूँ, ठीक है। केस स्टडीज में मैं आपके साथ आज मुझे इच्छा है रिसेंटली एक्चुअली ये ये भी STOCK market Classes में मैं डिस्कस कर रहा था और मेरे साथ मैंने रिसेंटली एक्सपीरियंस भी किया, इसलिए मैं सोचा कि डेटा आप लोगों के साथ भी, क्योंकि इकोनॉमिक अपडेट है सर, जनरल नॉलेज भी है, ठीक है। तो अपडेट हो जाओगे तो आप लोगों के लिए भी अच्छा है और सबसे इंपॉर्टेंट बात है सर, केस लॉ मतलब केस स्टडीज डिस्कशंस हो जाएगा कि इकोनॉमिक्स के एप्लीकेशन एरिया में बात हो जाएगा। सर क्या केस स्टडीज सर आएँगे, केस स्टडीज में आएँगे, थोड़ा सा ऑफबीट टॉपिक लगेगा आप लोगों को, मैंने सिलेबस वाइज नहीं लगेगा, थोड़ा बाहर का, देखिए सर ये फाइनेंशियल जनरल नॉलेज है। तो एक्चुअली रिसेंटली ना रिलायंस का एक डीमर्जर हो रहा है, माने रिलायंस कंपनी जो है ना उसमें से एक पार्ट अलग हो रहा है, उसका नाम हो रहा है सर जियो फाइनेंशियल सर्विस। कहा जा रहा है सर ये जो जियो फाइनेंशियल सर्विस है, मुकेश अंबानी का इमेज देख के लग रहा है सर, ये जो जियो फाइनेंशियल सर्विस है, क्या ये <laughs> will Reliance disrupt the world of money? माने ये जो हमारे इंडिया में स्पेशली जो पैसा का माने मनी का जो सोर्स है या फिर मनी का जो अवेलेबिलिटी है, क्या रिलायंस इसको डिसरप्ट कर सकता है? माने एग्जिस्टिंग सिचुएशन से क्या रिलायंस इसको कुछ अलग कर सकता है? सर मतलब समझे नहीं शायद, जरूरी नहीं है, अभी मैं समझा भी नहीं रहा हूँ, ये सब थोड़ा सा लेवल अप डिस्कशन है, बट कोई बात नहीं सर, मैं कोई हाइप क्रिएट नहीं करूँगा, मैं आपको धीरे धीरे सब समझाऊँगा कि इकोनॉमिक्स पढ़ना क्यों है और ये सब रियल लाइफ सिचुएशंस जो हमारे आसपास में होता रहता है, ये सब चीजों के साथ कनेक्ट कैसे होना है, ठीक है, मैं ये भी डिस्कस करूँगा। प्रैक्टिकल एप्लीकेशंस ऑफ इकोनॉमिक्स भी चाहिए सर, ठीक है। तो ये इकोनॉ मतलब रिलायंस का जो फाइनेंशियल सर्विस कंपनी मार्केट में आने वाला है, मुझे भी इसका शेयर मिल गया है सर, मतलब मिलने वाला है, तो इसके लिए नहीं बोल रहा हूँ, <laughs> मैं आपको आगे बताऊँगा कि ये क्या करने वाला है। तो क्या इसमें डिमांड का कुछ रोल प्ले है क्या? हाँ सर, डिमांड का रोल प्ले है, सप्लाई का भी रोल प्ले है। एक्चुअली डिमांड सप्लाई में ही कुछ बात होने वाला है जो रिलायंस इधर उधर कर सकता है सर। माने सर एक्चुअली हम लोगों के पास जो पैसा आता है, एक छोटा सा सिंपल सा सवाल कर रहा हूँ सर, हमारे इकोनॉमी में जो पैसा हम लोगों को मिलता है आरबीआई के थ्रू से मिलता है। हेलो, इतना तो आप लोग भी जानते हो सर। थोड़ा सेंस लगा के मुझे हाँ ना बोलो सर। हम लोग के हाथ में जो पैसा आता है ये कौन छापता है? करेंसी छापने वाला मशीन किसके पास है? प्लीज़ टेल मी। अरे जल्दी बोलो।
सर सेंट्रल बैंक आरबीआई के पास।
हम आरबीआई के पास। थैंक यू सर, बस यही तो पूछा। लेकिन क्या हम लोग आरबीआई में जाके पैसा लेके आते हैं या बैंक के पास जाते हैं?
कमर्शियल बैंक के पास।
ऑब्वियसली बैंक के पास जाते हैं। थैंक यू सर. तो आरबीआई पैसा या नोट छापता है, फिर बैंक को डिस्ट्रीब्यूट कर देता है, फिर बैंक उसको इकोनॉमी में सप्लाई कर देता है। ऐसे ये मनी सप्लाई एक मैक्रो इकोनॉमिक कॉन्सेप्ट है, वो भी एक पढ़ाई का कॉन्सेप्ट है। मैं वो सब में बात नहीं कर रहा हूँ सर, मैं तो बेसिक इकोनॉमिक्स में बात करूँगा। मनी सप्लाई जो कॉन्सेप्ट है ना, वो भी इकोनॉमिक्स में मैक्रो इकोनॉमिक्स लेवल में पढ़ा जाता है, बट मैं वो सब डिटेल्स में नहीं जा रहा हूँ। बस एक सिंपल सा सवाल किया आप लोगों को, इकोनॉमिक्स में एक सिंपल सा सवाल है, सबको पता है कि पैसा छापने वाला आरबीआई, पैसा डिस्ट्रीब्यूट करने वाला बैंक या फाइनेंशियल कंपनीज। तो हमारे सभी के हाथ में, पब्लिक के हाथ में या पॉपुलेशन एट लार्ज के हाथ में जो पैसा घूमता रहता है, ठीक है, इसको बोलते हैं वेलोसिटी ऑफ मनी, यानी कितना पैसा मार्केट में घूम रहा है। तो उसमें अगर देखा जाए तो इंडिया का जो करंट फाइनेंशियल कंपनी है जिसके थ्रू से मार्केट में लोन वगैरह या लोगों के पास पैसा जाता है, उसमें सबसे अच्छा काम कर रहा है एचडीएफसी बैंक। उसके साथ उसके बाद आता है एसबीआई, मतलब नम, मतलब वैल्यूएशन वाइज बात कर रहे हैं सर, बिलियन रुपीस में, ठीक है। सबसे ज्यादा एचडीएफसी बैंक मार्केट में पैसा का वैल्यूएशन वाइज डिस्ट्रीब्यूट कर लेता है थ्रू फाइनेंस, माने लोगों को लोन देता है। सेकंड में एसबीआई है, थर्ड में आईसीआईसीआई बैंक है, एक्सिस बैंक है, जियो फाइनेंशियल सर्विस एंट्री करने वाले हैं, पंजाब नेशनल बैंक, उसके बाद bank of Baroda, Kotak bank, Canara bank, IndusInd, Bajaj finance. These are the top player in the market. तो जियो मतलब रिलायंस इस मार्केट में नहीं था सर, वो आने वाला है, मतलब ऑलरेडी मतलब कंपनी बन गया है सर, बट वो आने वाला है, जिसका नाम है जियो फाइनेंशियल सर्विस। तो मार्केट में एक परसेप्शन बन रहा है कि क्या ये मार्केट में डिमांड सप्लाई सिचुएशंस को इधर उधर कर सकता है? ये एक बहुत बड़ा सवाल है। नॉर्मली शेयर मार्केट रिलेटेड जो क्लास मेरा चलता है वहाँ पर ये सब स्टूडेंट लोग माथा खराब कर देता है, दादा शेयर लेना है कि नहीं है, रिलायंस का क्या बोल रहे हो। मैं ये सब बात अभी तो नहीं करूँगा आपके साथ, मैं तो बस इकोनॉमिक एप्लीकेशन रिलेटेड थोड़ा सा आइडिया दिया आपको। चलो ठीक है, ये मेरा मेन विषय नहीं था, ये तो जस्ट एक डेमो था कि किस लेवल में इकोनॉमिक्स बात करता है, बस इसके लिए मैंने बताया। अब मैं आपको कोर एरिया में लेके आ रहा हूँ कि डिमांड सप्लाई का जो कोर एरिया है, जो एकदम बेसिक लेवल एरिया है, हम लोग उसी में बात करेंगे सर। लेकिन बीच बीच में ऐसा केस स्टडीज तो सामने आएगा।
तो अगर मैं आपको बताऊँ कि सर ये जो थ्योरी ऑफ डिमांड है या थ्योरी ऑफ सप्लाई है, पहले तो डिमांड में बात करेंगे, फिर धीरे धीरे सप्लाई की तरफ बढ़ेंगे। मतलब किसी भी इकोनॉमिक सिस्टम में, ऐसे इकोनॉमिक सिस्टम का बात जब भी कर लिया मैंने, कोई मुझे बता सकते हो सर वर्ल्ड वाइड कितना इकोनॉमिक सिस्टम मेनली चलता है दुनिया भर में? मेन मेन इकोनॉमिक सिस्टम क्या है? Please tell me sir. माने देश को चलाने का एक सिस्टम होता है इकोनॉमिक का, उसका भी तीन अलग अलग तरीका है। बोलो सर, कोई तो बोलो। कैपिटल,
सर वो वाला क्या कम्युनिस्ट सोशलिस्ट वाला वैसा?
कैपिटलिज्म, सोशलिज्म और mix.
हाँ हाँ हाँ, very good sir, very good sir. वही पॉलिटिकल पर्पस में भी जैसे कहा जाता है वही वाला चीज मैं भी पूछ रहा हूँ। Capitalistic economy, very good sir. Socialistic, हाँ very good sir, socialistic economy and third point is the mixed economy.
socialistic और मिक्स्ड।
Very good sir, यही तो मैं पूछा। तो चाहे इकोनॉमिक सिस्टम कुछ भी हो, कैपिटलिज्म के सिस्टम से हो, माने free economy like America, England, European world, socialistic like China, Russia, है ना, क्यूबा, या mix like India, Bangladesh, Pakistan, है ना, these are mixed. Pakistan को कौन से फील्ड में रखा जाए, सोशलिस्टिक की मिक्स्ड, पता नहीं सर, छोड़ो पाकिस्तान को छोड़ दो। अच्छा, पता नहीं लगता है सर, उसका देश गवर्नमेंट चलाता है कि मिलिट्री चलाता है, समझ में नहीं आता, मतलब कंफ्यूजन है, वहाँ का लोग भी कंफ्यूज है <laughs> कि पाकिस्तान को चलाने वाले कौन है। चलो ठीक है, मैं अभी बात नहीं करूँगा। तो डिमांड के अंदर हम लोग क्या-क्या सीखेंगे, ये सब जो बातें हैं ना सिस्टम वाला, ये सब तो मैं ऑलरेडी एक बार बात किया था रिसेंटली किसी क्लास में, मैं फिर से करूँगा, डोंट वरी सर। तो फिलहाल मैं आपको डिमांड पे बात करूँगा। डिमांड जो इकोनॉमिक्स में है वहाँ पर हम लोग, अ, इकोनॉमी में डिमांड फोरकास्टिंग करना सीखेंगे, डिमांड को डिटरमाइन करना सीखेंगे, लॉ ऑफ डिमांड का मतलब जानेंगे, डिमांड का कर्व ड्रॉ करना सीखेंगे जिसको डिमांड शेड्यूल या डिमांड कर्व कहते हैं। इसके अंदर डिमांड के अंदर भी ना expansion, contraction, increase in demand, decrease in demand, सिर्फ रटना नहीं है सर, अंदर से जानना है। ये सब रियल लाइफ सिचुएशंस में क्यों इतना जरूरी है। और बार-बार मैं बोल रहा हूं, ये जो सब्जेक्ट है ये actually how to become a rich, how to make money, ये सवाल का जवाब ये सब्जेक्ट ही देता है। पैसा बनाने का सब्जेक्ट है ये, ठीक है। दुनिया में और कोई सब्जेक्ट नहीं है जो हाउ टू मेक मनी का बात करता है, यही करता है, इकोनॉमिक्स ही करता है। तो इसमें expansion, contraction of demand, increase and decrease in demand, ये सब बातचीत करेंगे धीरे धीरे। फिर इलास्टिसिटी पे भी बात करेंगे। इलास्टिसिटी पर भी टाइप्स होगा sir, price elasticity, income elasticity, cross elasticity, advertisement elasticity, consumer behaviour पे बात करेंगे सर।
कंज्यूमर बिहेवियर पे भी बात करेंगे, ठीक है। सर इतना बात कब करेंगे? अरे सर क्यों दिमाग खराब करे खुद का, मैं तो जस्ट आपको फ्लो चार्ट पढ़ा रहा हूँ, अभी थोड़ी सारा का सारा चीज जान के एकदम माथा खराब थोड़ी करना है। कंज्यूमर बिहेवियर में मार्जिनल यूटिलिटी एनालिसिस के बात करेंगे, ये तो आज ही कर सकते हैं सर। ये जो मार्जिनल यूटिलिटी एनालिसिस है, हो सकता है कि ये बात आज ही हो जाए। सर ऐसा क्यों? क्योंकि मैं कुछ पॉइंट में कंटिन्यूएशन में हूँ सर, जिसमें ये मार्जिनल यूटिलिटी एनालिसिस शायद आ जाए, हो सकता है, chances, chances is very high. Indifference curve analysis, IC curve analysis बोलते हैं, काफी इंटरेस्टिंग एरिया है, बात करेंगे सर। इसके बाद जब सप्लाई बोलेंगे ना, तब सप्लाई में भी law of supply, determinants of supply, supply schedule, supply curve, expansion, contraction of supply, decrease, increase in supply, as well as elasticity of supply. तो बेसिकली डिमांड एंड सप्लाई जो चैप्टर है, इस चैप्टर के अंदर ये, ये टॉपिक कवर करना है। लेकिन सर ये टॉपिक कवर करना चुटकी का खेल तो है नहीं, ऐसा नहीं कि एक बटन दबाए और सब हो गया, थोड़ा समय देना पड़ेगा। तो ये मेरा सिंप्लीफाइड नोट्स है, हम लोग यहाँ से पढ़ते हैं, मैं शेयर कर लूँगा आप लोगों से। क्वेश्चन भी होता है हर चैप्टर के पीछे, सौ सौ क्वेश्चंस होते हैं प्रैक्टिस के लिए, वो भी दे दूँगा, माने एक साथ ही रहता है सर, आप लोग प्रैक्टिस कर सकते हो, अपना नॉलेज बढ़ा सकते हो, एग्जाम के लिए भी पॉपुलर होता है। अच्छा, तो मैंने लास्ट क्लास जहाँ पर छोड़ा था मैं वहीं पर स्टार्ट करूँगा, बट क्योंकि काफी सारे लोग फर्स्ट टाइम मेरे पास इकोनॉमिक्स पढ़ रहे हैं, तो मैं थोड़ा सा दो चार बात कर लेता हूँ सर, दो चार, ज्यादा नहीं करूँगा, मैक्स टू मैक्स पंद्रह मिनट लूँगा रिवीजन के लिए, ठीक है, बाकी लोगों का रिवाइज हो जाएगा। सर देख लेना सर, आज तो मैं सर ऐसे तो टाइम के मामले में आप लोगों को पता है मेरा बहुत ही खराब रेपुटेशन है, फिर भी मैं कोशिश करूँगा पंद्रह मिनट में आपको रिवाइज कराने का, ओके एकदम। और जो लोग डिटेल्स में पढ़ेगा उनको मैं लास्ट क्लास शेयर कर लूँगा, वो बाद में घर में समय लेके डिटेल्स में कंप्लीट कर ले। सर पंद्रह मिनट में डिमांड बताऊँगा सर, जो मैं लास्ट क्लास में पढ़ाया था। सबसे पहले तो आपको मैं ये बता रहा हूँ सर डिमांड क्या है। Sir demand refers to the quantity of good और service that a consumer are willing to able, willing and able to purchase at various price during a period of time. Sir मैं जल्दबाजी में समझाना नहीं भूलता, मैं बोलूँगा सर, सुनना। डिमांड क्या है? इन सिंपल डिमांड यही चीज होता है कि अगर आज के डेट में किसी को भी, किसी को भी, किसी भी ह्यूमन बीइंग को जो भी चीजें चाहिए होता है, चाहे वो कोई गुड्स हो चाहे वो सर्विस हो। जैसे मानो एक सिंपल एग्जांपल ले लेते हैं, आपको अगर अभी भूख लगा है तो आपको ना मैगी खाने का मन कर लिया, ऐसे I don't know आप लोगों में से कितना लोग मैगी पसंद करते हो, बट अगर रेनी सीजन हो मुझे मैगी बड़ा पसंद आता है, मैं जेन्युइन बात कर रहा हूँ, भले ही वो हेल्दी हो ना हो, तो doesn't matter, but sir Maggi shortcut में भूख मिटाने के लिए एक अच्छा आइटम है खाने के लिए।
और नूडल्स काफी लोग पसंद करते हैं, ऐसे मुझे नूडल्स अच्छा लगता है, खराब नहीं लगता। सर कहना क्या चाहते हो, आपका पसंद नापसंद जान के हम लोग क्या करेंगे? अरे कुछ नहीं सर, डिमांड समझा रहा हूँ। तो demand refers to the quantity of a good और service that consumers are willing and able to purchase. अच्छा एक चीज बताओ, मुझे मैगी खाने का मन क्यों किया? क्योंकि मुझे भूख लगा। एक पैकेट मैगी का बेसिक प्राइस क्या है? फिफ्टीन रुपीज क्या? प्लीज टेल मी ना सर, फिफ्टीन या फोर्टीन स्टैंडर्ड पैकेट, कोई तो बताए मुझे।
Fourteen.
Fourteen, thank you Sahil. तो फोर्टीन रुपीज का, अच्छा क्या मेरा औकात है चौदह रुपए का? हाँ हाँ सर मेरा औकात है। औकात का बात ना करो, ऐसा ऐसा मन में ना रहना सर। नहीं सर, डिमांड औकात का बात करता है, औकात का बात डिमांड करता है। आप जिस चीज का डिमांड करोगे उस चीज का औकात होना चाहिए। माने सर औकात माने, सर औकात माने पॉकेट का पावर का बात करता है, ठीक है। तो मुझे भूख लगा, मैं मैगी खाने का मुझे मन किया और मैं मैगी खाने के लिए फोर्टीन रुपीज पॉकेट से निकाला, मैगी खरीद के लाया, घर पे मस्त पैन लिया, पानी डाला, बनाया और खा लिया। सर सवाल क्या है? सर सवाल तो ज्यादा कुछ है नहीं, सवाल तो एक सिंपल सा बात है। जिस चीज का आप डिमांड करोगे, जिस चीज का आप डिमांड करोगे उसका परचेसिंग पावर भी होना चाहिए, विलिंगनेस भी होना चाहिए, एबल टू परचेज होना चाहिए। मैं इस एबिलिटी के बारे में बात कर रहा था। At various price during a period of time. एक पर्टिकुलर पीरियड होगा ना, भूख अभी लगा है तो अगला आधा घंटे के अंदर तो मुझे चाहिए सर, है ना, क्योंकि आधा घंटा में जो ये जो ये जो फूड का जो एक आया है ना सर, अंदर से जो एक आवाज आ रहा है कि भूख लगा है, भूख लगा है, इसका एक टाइम पीरियड है। जब भूख लगे तभी खाना अच्छा लगता है और तभी खाने का डिमांड होता है। तो सिंपल सी बात है कि demand refers to the quantity of good और service that consumers are willing and able to purchase at various price during a period of time. Sir अगर मुझे मानो भूख मुझे लगा है, मैं मैगी के जगह कोई ऐसा फूड के बारे में सोचता जो जो मेरे औकात के बाहर है। ऐसे एक्सपेंसिव फूड के बारे में आप लोगों का क्या ख्याल है? किसी को पता है कि दुनिया का सबसे एक्सपेंसिव फूड क्या है?
सर कैवियार।
हाँ क्या क्या नाम बताओ, स्पेलिंग बताओ।
क्या है स्पेलिंग भूल गया सर कैवियार।
<laughs> स्पेलिंग भूल गए। Expensive food in the world, चलो देखते हैं क्या है रे भाई ये सब। Kobe beef, white truffle, beluga caviar, saffron, कितना दाम पड़ जाता है? लाखों का प्राइस है क्या?
हो सकता है, मतलब कोई रेयर चीज से बना हुआ चीज हो ना तो दाम तो पड़ेगा सर। कितना बता रहा है सर? तीन हजार चार हजार, ये तो खा लूँगा। नहीं, पच्चीस डॉलर से पचास डॉलर पर आउंस, सेवेंटी सिक्स डॉलर। हाँ काफी महँगा है, काफी महँगा है। चलो इतना महँगा चीज कौन खाएगा। ये देखो सर, बाप रे क्या क्या सब महँगा चीज आ रहा है। ओके <laughs> बाद में आप लोग रिसर्च कर लेना सर, बाद में आप लोग घर में बैठे बैठे रिसर्च कर लेना। मेरा कहने का मतलब समझ गए होंगे आप लोग कि अगर कोई प्रोडक्ट मेरे पॉकेट के पावर से ज्यादा है भूख मिटाने के लिए, तो वो मेरा डिमांड नहीं हो सकता। That's a very simple concept. तो डिमांड हमेशा पाँच एलिमेंट से बना जाता है सर। एक, कमोडिटी का डिजायर होना चाहिए, ये मैं लास्ट क्लास में समझाया था। परचेस करने के लिए इच्छा होना चाहिए, मींस टू परचेस होना चाहिए। विलिंगनेस टू पे, पॉकेट से पैसा निकालने का इच्छा होना चाहिए, रेडी टू पे और प्लान टू बाय होना चाहिए। सर्टेन दाम होना चाहिए, quantity demand at a given price, certain period of time होना चाहिए। अब टाइम का बात आप समझ गए हैं, मतलब एक रीजनेबल टाइम इन डिपेंडिंग, जैसे आप लोग अभी सीए बनने के लिए या CS बनने के लिए आए हो, है ना, तो इसका एक टाइम फ्रेम है कि भाई फाउंडेशन तो सिक्स मंथ्स में क्रैक करना है, एंट्रेंस या फाउंडेशन, ठीक है। फिर आप सोचोगे कि इंटरमीडिएट क्रैक करना है एक डेढ़ साल के अंदर, 1.5 इयर्स के अंदर कम से कम, फिर फाइनल क्रैक करना है डेढ़ साल के अंदर। इस तरह का टाइम फ्रेम लेके आप सी ए CS का डिमांड फुलफिल करने आए। उसके लिए भी एक certain amount tuition charges, institute का रजिस्ट्रेशन चार्जेस, है ना, पे करने के लिए आप लोग रेडी हो। तो चाहे वो कॉमोडिटी हो चाहे सर्विस हो, desire for a commodity means to purchase, willingness to pay, certain price and certain period of time, ये चीज होना चाहिए, तब जाके हम उसको बोलेंगे कि डिमांड हुआ है, है ना। आपको क्या हुआ है सर? आपको डिमांड हुआ है। हाँ बोलो सर, कुछ सवाल आ रहा है ऐसा लगा मुझे, बोलो बोलो, कोई कुछ पूछना चाह रहे थे? यस, नहीं, ठीक है, मैं आगे बढ़ता हूं फिर। तो मीनिंग ऑफ डिमांड तो इतना सा है। अच्छा, डिमांड को डिटरमाइन कौन करता है सर? डिमांड को डिटरमाइन करने के लिए एक इक्वेशन सिखाया जाता है। डिमांड डिटरमाइन करने वाला जो इक्वेशन है उसको ऐसे बोला जाता है functions of P, P R, Y, T, E and O. Sir ये क्या मतलब हुआ? सर अभी समझा देता हूं, दो मिनट दो। ये लास्ट दिन भी मैंने डिटेल्स में बोला, आज मैं डिटेल्स नहीं बोलूँगा, शॉर्टकट करूँगा सर। क्या हो रहा है सर? नेटवर्क इशू हो रहा है, लाइसेंस इशू करेंगे सबको तो फिर ये नेटवर्क का जो फ्लक्चुएशंस है ना ये कम हो जाएगा। नेक्स्ट वीक के अंदर मैं सबको ना स्पेशल लाइसेंस इशू कर दूँगा।
जिनको ज्यादा प्रॉब्लम होता है वो डायरेक्ट इंटर कर सकता है। अच्छा देखो, तो डिमांड इक्वल्स टू क्या है sir? Functions of P, P R, Y, T, E, O. किसी भी प्रोडक्ट का डिमांड हमेशा इस चीजों पे डिपेंड करता है। यानी डिमांड तुम किस पे डिपेंड करते हो? तो डिमांड बोलता है कि मैं प्रोडक्ट प्राइस पे डिपेंड करता हूँ। ये डिमांड बोलता है सर। हाँ, चिल्ला के बोलता है क्या? अरे चिल्ला के बोले, साइलेंटली बोले, उससे क्या फर्क पड़ता है? बोलता है। हम लोग जब दुकान में जाते हैं, मैं मेरा बात कर रहा हूँ, आप लोग हो सकते हो sir super super duper multi billionaire, ठीक है सर। मेरा इतना करेंटली मैं वैसा नहीं सोचता, भले ही अगर बिलियनियर बन भी जाऊँ ना तो भी शायद ये एटीट्यूड नहीं बदलेगा। मैं शॉपिंग मॉल में शॉपिंग करने जाता हूँ तो सबसे पहले ना प्रोडक्ट तो देखता हूँ, पसंद तो आता होगा, लेकिन पहले जाके ना टैग ओपन कर लेता हूँ, कहीं से ढूंढता हूँ कि भाई कहाँ प्राइस, इसका प्राइस टैग कहाँ है। क्यों? क्योंकि मुझे दाम से बहुत कुछ मतलब लगता है, ठीक है। अगर जो जीन्स पसंद आया, अगर एक जीन्स का दाम पांच हजार के ऊपर चला गया ना, तो मैं सोचता हूँ भाई माथा खराब है क्या, पांच हजार का जीन्स पहनना है। हाँ, अगर काम दो हजार से हो सकता है तो मैं क्यों पांच हजार के पीछे भागूं। एक सिंपल सा बात कर रहा हूँ सर, आपको जो समझना है आप समझो। बट मैं कहना ये चाहता हूँ कि एक ह्यूमन नेचर है कि वो प्राइस से सबसे पहले डिटरमाइन करता है कि प्रोडक्ट लेना है कि नहीं लेना है। आपको अगर गाड़ी लेना है, पर्सनल कार लेना है, तब भी आप सोचते हो कि भाई पांच लाख का कार लेना है कि दस लाख का, पंद्रह लाख का कि बीस लाख का, या करोड़ों का लेना है, ठीक है। तो प्राइस एक इंपॉर्टेंट मैटर होता है, सबसे इंपॉर्टेंट मैटर होता है। प्राइस इंपॉर्टेंट मैटर होता है एंड सबसे इंपॉर्टेंट मैटर होता है। किसी भी प्रोडक्ट का डिमांड, किसी भी सर्विस का डिमांड उसके प्राइस से सबसे ज्यादा इफेक्ट होता है। लेकिन प्राइस के अलावा और भी चीजें हैं जो डिमांड को अफेक्ट कर सकता है। जैसे कि आप जिस चीज के पीछे भागे भागा भागा पहुंचे ना, उसका रिलेटेड प्रोडक्ट कुछ है कि नहीं, उसका दाम भी आप एक बार फाइंड कर ही लेते हो। अगर मार्केट में किसी भी चीज का सब्सटीट्यूट प्रोडक्ट मिल जाए आपको, तो ऑब्वियसली आप रिलेटेड प्रोडक्ट का दाम तो ढूंढोगे ना सर। ऐसे रिलेटेड प्रोडक्ट दो तरह का होता है, एक सब्सटीट्यूट वाला और एक कॉम्प्लीमेंट्री वाला। सर माने कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स उसको बोलते हैं सर, दोनों हैं एक साथ तो काम का है, सिंगल का कोई दाम नहीं। जैसे कार बिना पेट्रोल का कैसे लगेगा बोलो, सिर्फ शोपीस बन के रह जाएगा, है ना। बिना पेट्रोल का कार शोपीस बन के रह जाएगा, पेन इंक के बिना पेन शोपीस बन के रह जाएगा, टी एंड शुगर, ऐसे कोई डायबिटिक है तो एक्सेप्शनल बात हो गया सर। चीनी बिना चाय, जो नशेड़ी लोग होते हैं ना चाय का, वो बिना चीनी का चाय तो नहीं पी सकता। मैं चाय का नशा थोड़ा सा करता हूँ, थोड़ा सा है मेरा नशा चाय का, सुबह शाम दो टाइम लेता हूँ सर, दवाई की तरह। हाँ, कभी कभी ऐसे नहीं कि ना मिलने से मैं कुछ पागल हो जाऊंगा, जैसे जो लोग सिगरेट वगैरह का नशा करते हैं पागल हो जाते हैं, बट मेरा ऐसा बात नहीं है। बट हाँ, अगर चाय नहीं पीता हूँ तो लगता है, लेकिन चीनी वाला चाय, हाँ सर।
चीनी वाला चाय। तो मैं I hope कि मैं समझा पा रहा हूँ आपको कि कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स क्या होते हैं। दो गुड्स एक साथ है तो कुछ काम का है, सिंगल में कोई वैल्यू नहीं है, सिंगल में कोई वैल्यू नहीं है। ऐसे शुगर का दूसरा यूज है वो अलग बात, बट आप समझ गए मैं कहना क्या चाह रहा हूँ। तो जब आप कार का डिमांड करोगे तो पेट्रोल का दाम के बारे में जरूर सोचोगे, है ना। अगर पेट्रोल का प्राइस हाई है ना, लोअर मिडिल क्लास लोग बोलेगा भाई इतना हाई पेट्रोल प्राइस में गाड़ी नहीं खरीदना है। मिडिल क्लास बात कर रहा हूँ, रिच का नहीं सर। मिडिल क्लास लोग गाड़ी खरीदने से पहले पेट्रोल का दाम के बारे में सोचता है, जो मिडिल क्लास होते हैं। अगर कोई रिच क्लास में आते हैं ना, वो सोचेगा नहीं सर, या जिसका नेसेसिटी है। अगर आप गाड़ी का बिजनेस करोगे, लाइक भाड़े पे दोगे, तो फिर आपको क्या, आप तो अपने कस्टमर से पैसा उठा लोगे। बट शौक से गाड़ी खरीदते हैं लोग, मिडिल क्लास फैमिली एक बहुत कोशिश करके एक सात लाख आठ लाख का गाड़ी लेता है, फिर उस गाड़ी में चढ़ के हफ्ते में एक दिन इको पार्क घूमने जाते हैं, तो बड़ा शौक का चीज होता है। बट पेट्रोल का प्राइस अगर डेढ़ सौ टका लीटर हो जाए ना, यही मिडिल क्लास फैमिली दस बार सोचेगा गाड़ी लेना है कि नहीं लेना है। सर मैं सही बोल रहा हूँ कि नहीं बताना? अरे जल्दी बोलो, पंद्रह मिनट का डेडलाइन खत्म हो रहा है, जल्दी बोलो।
हाँ सर सही कह रहे हैं।
है ना सर? तो बस वही बात करना चाहता हूँ कि कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स में भी प्रोडक्ट का डिमांड में फर्क पड़ता है कि कार लेने जाओगे तो पेट्रोल का दाम उसका इफेक्ट कर देता है। तो बेसिकली मैं कहना ये चाहता हूँ कि रिलेटेड गुड्स का प्राइस अफेक्ट करता है डिमांड को, है ना सर? ये तो आप कॉम्प्लीमेंट्री बता दिए सर, बाकी जो लोग थोड़ा सोच रहे हो सर और डिटेल्स हो तो मैं उनको यही बोलूंगा, मैं प्रीवियस लेक्चर्स में काफी डिटेल्स में बात किया, इसी पॉइंट में मैं शायद आधा घंटा बिता दिया, एक बार सुन लेना। अच्छा अब मैं थोड़ा सब्सटीट्यूट बता दूं सर। सब्सटीट्यूट माने ऑल्टरनेटिव, ठीक है। ऑल्टरनेटिव का एक बेस्ट एग्जांपल क्या हो सकता है? टी एंड कॉफी, और भी कुछ बता सकते हो आप लोग चाहो तो। जियो वर्सेस एयरटेल अच्छा एग्जाम्पल होगा, है ना। अरे Jio network versus Airtel network, अगर जियो का नेटवर्क चार्जेस ज्यादा होगा तो हो सकता है कि लोग एयरटेल में शिफ्ट हो जाए, या एयरटेल का ज्यादा होगा तो हो सकता है जियो में शिफ्ट हो जाए। सब्सटीट्यूट गुड्स रे बाबा, हेलो, सब्सटीट्यूट प्रोडक्ट तो काफी इंपैक्ट करता है मार्केट में, डिमांड में इंपैक्ट करते हैं कि नहीं करते? प्लीज बोलो सर, थोड़ा सा बोलो, जल्दी जल्दी बोलो।
Yes sir.
Thank you sir. ठीक है, तो कहना ये चाह रहा था मैं कि प्रोडक्ट का प्राइस उसका डिमांड को अफेक्ट करता है, रिलेटेड गुड्स का प्राइस भी करता है। रिलेटेड गुड्स भी दो तरह का होता है, एक कॉम्प्लीमेंट्री टाइप्स, एक सब्स्टिट्यूट टाइप्स। ठीक है, इसका रिलेशन के बारे में एग्जाम में सवाल करता है। Complementary goods and substitute goods का जो रिलेशन होता है ना, इसके बेसिस में एग्जाम में सवाल होता है, क्वेश्चंस आता है, जिसके बारे में मैंने लास्ट क्लास में डिटेल चर्चा करके रखा। सर थर्ड पॉइंट क्या है? डिमांड को डिटरमाइन करने के लिए income of the household या फिर कस्टमर का इनकम। तो आपका इनकम बहुत इंपैक्ट करता है। इनकम बढ़ जाए तो शायद डिमांड बढ़ जाए, इनकम घट जाए तो डिमांड घट जाए। वो भी डिपेंड करता है कि अगर किसी का इनकम बढ़ता है ना तो लग्जरी प्रोडक्ट का डिमांड बढ़ता है। आप पहले ऑल्टो में चढ़ते थे जब आपका मंथली इनकम थर्टी थाउजेंड हुआ करता था, अभी आपका इनकम पचास हजार हो गया, आपको ऑल्टो में चढ़ने में शर्म लगेगा सर, आपको ऐसा फील आएगा भाई लोग हंसेगा ऑल्टो देख के, आप आई ट्वेंटी में शिफ्ट होना चाहोगे। हेलो जल्दी बोलो, बात समझ गए कि नहीं समझे? बात समझ में आ गया? जिसके पास कार, जिसके पास कार नहीं होता, हाँ बोलो सर, कोई सवाल आया?
हाँ सर।
यस, किसी ने बोला हाँ सर, और किसी ने कुछ बोला? यस बोलो, क्या बोला बोलो सर। जब किसी के पास कार नहीं होता है ना, उसके लिए ऑल्टो ही लग्जरी होता है। पूछो जिसके घर में कार नहीं है उनको पता है, जिसके घर में बेसिक लेवल में ऑल्टो है ना, उनको तो सर शर्म आने लगता है, अरे भाई ऑल्टो करके कहाँ जाएँगे। फिर इनकम बढ़ गया ना, सैलरी बढ़ गया पापा का, पापा बोले भाई ऑल्टो छोड़ो हम थोड़ा बड़ा गाड़ी लेंगे, अब थोड़ा इज्जत बढ़ेगा सोसाइटी में, आई ट्वेंटी लेके आएँगे या जो भी आपको पसंद है। आजकल और भी मॉडल आ गया, मैं तो थोड़ा पुराना इंसान ठहरा सर, छोड़ो। I hope you understand. तो अब अगर मानो किसी का इनकम एनुअल वन करोड़ में पहुँच गया, तब बंदा बोलेगा भाई ये सब छोड़ो, इंडियन कार फॉरेन गाड़ी में आते हैं। तब अब टोयोटा, निसान, हाँ बीएमडब्ल्यू या जो भी मर्सिडीज, ऐसे ऐसे प्रोडक्ट में शिफ्ट हो जाओगे। तो इनकम बढ़ने से प्रोडक्ट का डिमांड में भी असर पड़ता है, लग्जरी प्रोडक्ट में, इंफीरियर प्रोडक्ट में। सिंपल बात है, जब आपका इनकम बढ़ेगा तब ऑल्टो इंफीरियर हो जाएगा, आपका इनकम बढ़ने का तो ऑल्टो इंफीरियर हो जाएगा और बीएमडब्ल्यू लग्जरी हो जाएगा। तो आपका इनकम पे डिपेंड करता है कि लग्जरी का डिमांड ग्रो करता है। आपका इनकम ग्रो करे तो ऑल्टो आपको इंफीरियर लगने लगता है। सब इनकम का खेल है।
समझ रहे हो सर? ये सब एग्ज़ाम्पल में पूछते हैं एग्ज़ाम में कि डिमांड को जो इफ़ेक्ट करने वाला कॉन्सेप्ट है, ये जैसे यहाँ पर सवाल था, ये देखो, ये सब मैं पढ़ा है लास्ट क्लास कि income of the household normal goods में क्या इंपैक्ट डालता है, लग्जरी गुड्स में क्या इंपैक्ट डालता है, इंफीरियर गुड्स में क्या इंपैक्ट डालता है, नेसेसरी गुड्स में क्या इंपैक्ट डालता है। सर इसके अलावा टेस्ट प्रेफरेंस, आपको अगर कोई चीज़ पसंद आए तो आप दाम को लेके ज़्यादा सोचते नहीं, है ना? ऑब्वियसली परचेसिंग पावर है तभी सोचते हो, दाम को लेके सोचते नहीं ऐसा बात नहीं है, सोचता है, पर क्या है ना, टेस्ट एंड बजट अगर मैच कर जाए, मानो कि कोई प्रोडक्ट थर्टी थाउज़ेंड में मिल रहा था, बट आपको लग रहा है कि थर्टी थाउज़ेंड थोड़ा ज़्यादा है, आपको लग रहा है रीजनेबल पच्चीस हज़ार है, बट क्योंकि आपको पसंद है तो आप पाँच हज़ार एक्स्ट्रा देने के लिए रेडी हो जाते हो, because budget के अंदर आता है। अगर बजट के बाहर होगा तो कभी नहीं जाओगे उस प्रोडक्ट के लिए। बात को समझे, ठीक है? तो टेस्ट एंड प्रेफरेंस भी प्रोडक्ट का डिमांड को अफेक्ट करता है, because आपको कोई चीज पसंद आ जाता है ना तो आप तब दाम में सोचते हो, बट उतना ही सोचते हो जितना आपके बजट के अंदर आता है। अगर बजट के अंदर आ जाए ना तो आप प्रोडक्ट ले लेते हो सर। बस यही सब है जिंदगी की बात। ये जो भी मैं बातें कर रहा हूँ कोई भी आउट ऑफ वर्ल्ड बात तो नहीं है अभी तक, सब एकदम जिंदगी से साथ जुड़ा हुआ बात कर रहा हूँ। हर फैमिली, हर इंसान जो थोड़ा बहुत कॉन्शियसली जीते हैं, कॉन्शियस जीना समझते हो, समझदारी के साथ जीना। कुछ लोग होते ऐसे होते हैं ना, अरे भाई देने वाला ऊपर वाला, कोई बोलते हैं अरे भाई बंगाली में एक बड़ा अच्छा कहावत है, I don't know आप लोग सुने होंगे नहीं क्योंकि आजकल ये सब मुहावरा चलता नहीं है। बंगाली में हम लोग बात करते थे बचपन में कि लागे टाका देवे गौरी सेन, माने गौरी सेन कोई एक बहुत बड़ा बैंकर होगा किसी जमाने में, ठीक है? तो फिर ऐसा कहा जाता है कि अगर पैसा चाहिए होगा तो वो दे देगा, माने कहने का मतलब ऐसा है कि लागे टाका देवे गौरी सेन, माने जिसको चिंता नहीं है भाई पैसा कहाँ से आएगा, आ, पापा दे देगा, माँ दे देगा, कोई भी दे देगा, वो ये सब बात नहीं समझ सकता। जो कॉन्शियसली जी, जीते हैं ना, जिनको पता है कि कमाना कितना मेहनत लगता है, कितना परिश्रम लगता है, घर चलाने में कितना मशक्कत करना पड़ता है। जब एक इंसान गरीब था, ऐसा नहीं पैदाइशी कोई रीच नहीं होता सर प्रॉपरली, कभी ना कभी कोई ना कोई गरीबी देखा होगा। हाँ, जनरेशन वाइज शायद डेफिनेशन बदल सकता है, बट आज जो रीच बना है हो सकता है वो कभी गरीब हुआ करता था, फिर कल और रीच हो गया, फिर परसों फिर गरीब हो सकता है। साइकिल है जिंदगी का, चलता है, देखने को मिलता है। मतलब कभी गंगू तेली था तो आज राजा भोज हुआ है, कभी राजा भोज है तो कल गंगू तेली बन जाएगा। सर समझे नहीं ना, कोई बात नहीं, आप मतलब समझ गए ये काफी है। मैं कहना क्या चाह रहा हूं सर, कहना बस इतना चाह रहा कि अगर कोई किसी को टेस्ट प्रेफरेंस हो जाते हैं तो बजट के अंदर है तो ले लेता है।
E for future expectations, अगर किसी चीज का दाम भविष्य में बढ़ जाएगा तो आज उसका डिमांड बढ़ जाएगा, दाम भविष्य में बढ़ेगा तो आज डिमांड बढ़ेगा, भविष्य में दाम कम हो जाएगा, भविष्य में दाम कम होगा तो भविष्य में काम डिमांड बढ़ेगा, और अदर फैक्टर भी डिमांड को अफेक्ट करता है। ये सब चीजों के ऊपर मैं लास्ट क्लास में और डिटेल्स में बातचीत किया था। फिर मैंने लॉ ऑफ डिमांड समझाया था कि लॉ ऑफ डिमांड क्या है, ध्यान से सुनना, ये वाला पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट होने जा रहा है। क्यों? क्योंकि इसके बाद मैं एक फ्रेश टॉपिक में जाऊंगा, जहां पर मैं लास्ट क्लास जहां पर मैं छोड़ा था उसी पॉइंट से स्टार्ट करूंगा। डिमांड कर्व से जुड़ा हुआ बात करने जा रहा हूं। तो जो लोग इतना देर से सोच रहे हैं सर क्या दिमाग खराब कर रहे हो, लास्ट क्लास का बात क्यों रिपीट कर रहे हो, वो लोगों के लिए बोल रहा हूं सर, दिल थाम के बैठो, अभी आपको मजा आने वाला है। क्यों? क्योंकि फ्रेश डिस्कशन होगा तो अच्छा लगेगा। सर डिमांड कर्व या लॉ ऑफ डिमांड किसको बोलते हैं? सर बड़ा सिंपल सा डेफिनेशन है। ये जो मैं आपको अभी फंक्शन समझा रहा था कि demand equals to functions of P, P R, Y, T, E, O, यही यही कॉन्सेप्ट के अंदर छुपा हुआ है डिमांड का लॉ। कि law of demand states that other things being equal, कभी कभी किसी किताब में कोई पढ़ा होगा कि अदर थिंग रिमेनिंग कांस्टेंट, चलेगा सर एक ही बात है, अदर थिंग्स बीइंग इक्वल या अदर थिंग रिमेनिंग कांस्टेंट मतलब एक ही होता है। There is an inverse relationship between price and quantity demand of a commodity. That is, if the price of a commodity falls, the quantity demand of it will rise. And if the price of the commodity rise, its quantity demand will decline or fall. Sir, इसको रट्टा लगाए हम लोग स्कूल लेवल में, चलो कॉन्ग्रेचुलेशंस फॉर रट्टा लगाने के लिए, बट इसको कॉन्शियसली याद कर लो सर, कॉन्शियसली मैंने एकदम समझ के जिंदगी भर के लिए याद कर लो, कभी ना भूलो। सर कैसे? सर किसी भी प्रोडक्ट का demand of the criteria and one of the main criteria. यहां पर जितना सारा फैक्टर है इसको बोलते हैं फैक्टर। यहां पर जितना सारा फैक्टर है उसमें से सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर प्राइस है। और डिमांड को जो डिफाइन किया गया, डिमांड को जब डिफाइन किया गया तो प्राइस को सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस दिया गया। इसलिए बोला कि law of demand states other things being equal, there is an inverse relationship between price and quantity demand. Quantity demand माने बेसिकली प्रोडक्ट का demand. If the price of a commodity falls, तो quantity demand will rise, and if the price of the commodity rise, quantity demand will fall.
सर बार बार क्यों बोल रहे हो? अरे इसको जहन में रखना है। अब इसको सिंप्लीफाई कर देता हूं आपको। ये जो अदर थिंग्स बीइंग इक्वल बोला ना सर, मैं यहां पर एक छोटा सा काम करता हूं सर, ये जो बाकी पॉइंट है ना, इसके इसके ऊपर ना मैं एक बार लगा देता हूं। क्या बोलते हैं इसको? बार। ये बार क्यों दिया? ये फ्रीज कर दिया मैंने। सर क्यों फ्रीज कर दिया? ठंडा करना है क्या? हाँ सर ठंडा करना है। ठंडा करना माने कांस्टेंट रखना है। किसको? जब किसी प्रोडक्ट का डिमांड को डिटरमाइन करते हैं ना, चाहे कुछ भी हो सर, मैगी पैकेट्स, एक एक सुई से लेके, एक सुई से लेके, सुई समझते हो ना? अरे सुई माने जिससे कपड़ा सिल, सिलते हैं घर पे माँ, है ना, एक सुई से लेके बड़ा मशीन तक किसी भी चीज का प्राइस, उसका डिमांड को डिटरमाइन करते हैं। और जब किसी प्रोडक्ट का डिमांड डिटरमाइन करते हो तो बाकी बातों को कांस्टेंट करो सर, बाकी बातों को कांस्टेंट करो, जैसे कि रिलेटेड प्राइस का दाम, आपका income, taste preference, future expectations of the product price and other factor. बाकी सबको कांस्टेंट रख के जब सिर्फ और सिर्फ प्राइस के ऊपर बेस करके किसी प्रोडक्ट का डिमांड को डिटरमाइन करते हो, अगर प्रोडक्ट का प्राइस बढ़ता है तो आप उसका डिमांड को इकोनॉमी में क्या देखोगे कि प्राइस अगर ज्यादा होता है ना तो डिमांड घट जाता है, और प्राइस जब कम हो जाता है तो डिमांड तो डिमांड बढ़ जाता है। जब प्राइस घटेगा तब डिमांड बढ़ेगा, जब प्राइस बढ़ेगा तो डिमांड घटेगा। वही बात यहां पर कहा है बार बार। जैसे कि आईफोन का दाम चल रहा है, क्या दाम चल रहा है? मैं लास्ट दिन भी बोला था, कोई मुझे बताओगे? आईफोन का जो 14 प्रो मैक्स कुछ चल रहा है ना, क्या दाम है बोलो ना। आप लोग आईफोन ज्यादा समझते हो इसलिए आईफोन का नाम लिया, बोलो क्या नाम है आईफोन प्रो मैक्स का? कहाँ गया भाई, दिख नहीं रहा है लेटेस्ट मॉडल। सर ये तो 14 है, दाम कम दिख रहा है क्या? 14 प्रो मैक्स का नहीं दिख रहा है। अच्छा जो भी हो सर, अभी फिफ्टीन अगस्त आ रहा है ना, तो इंडिपेंडेंस सेल चलेगा। कुछ दिन बाद देखना ये 68,000 का फोन का दाम पैंसठ हजार करके दिखा रहा होगा मोस्ट प्रोबेबली। ये जो 69,000 है 4,000 में कम हो जाएगा। तो आपको क्या लगता है अगर अचानक से 69 की जगह 65 में ये आईफोन बिकने लगे तो डिमांड बढ़ेगा कि घटेगा? हेलो।
सर बढ़ जाएगा।
सिंपल सी बात है, है ना? मैं सही तो छोड़,
और सप्लाई में इसका उल्टा हो जाएगा।
हाँ सप्लाई में
इसका उल्टा हो जाएगा।
सप्लाई घट जाएगा।
हाँ मतलब अगर इसका प्राइस कम जाएगा तो सप्लाई लोग जो सेलर्स हैं वो कम करने लगेंगे सप्लाई।
सर ये जो कॉन्सेप्ट है ना, ये तुम डेफिनेशन वाइज बोल रहे हो, ठीक है। मैंने एक्चुअली सप्लाई का डेफिनेशन कहते हैं कि जब, हाँ, तुम सप्लाई का डेफिनेशन से बता रहे हो कि सप्लाई जब प्रोडक्ट का प्राइस बढ़ता है तो सप्लायर उसका सप्लाई बढ़ाता है, और जब प्राइस घट कर कम कर देता है तो उसका सप्लाई कम कर देता है।
हाँ मतलब उसके हिसाब से हाँ।
सर ये कॉन्सेप्ट को ना एक साथ अभी मत सोचो, कंफ्यूज हो जाओगे। मैं समझ सकता हूँ, जज्बात समझ सकता हूँ कि सर डेफिनेशन से बोल रहे हैं, आप हमको गलत नहीं बोल सकते। नहीं सर, आप गलत नहीं हो, बट इस हिसाब से ना सोचो सर। मैं आपको एक जेन्युइन चीज बता रहा हूँ, बहुत सारा पहलू है, लॉट्स ऑफ पैरामीटर्स। जैसे आईफोन का दुकानदार ये जो सेल, सेल में क्या करेगा, ये जो सेल लगने वाला है, ठीक है, ये जो सेल लगने वाला है, दाम अचानक से थोड़ा सा कम करेगा, 69 का फोन को 65 में देगा, तो आपको नहीं लगता पहले से सप्लाई बढ़ जाएगा? नहीं तो इतना सारा लोगों का डिमांड फुलफिल नहीं कर पाएगा। मैं एक जेन्युइन चीज प्रैक्टिकली, मतलब पहले स्टोर में जितना फोन हुआ करता था, कहीं ना कहीं थोड़ा ज्यादा फोन मार्केट में, मतलब स्टोर में सप्लाई हो जाएगा, क्योंकि डिमांड ज्यादा होने वाला है। ये कंपनी को भी पता है। ये एक्चुअली सेल को बूस्ट करने का एक सिस्टम है। और तुम जिस सप्लाई का डेफिनेशंस को यहाँ पर सोच रहे हो ना सर, ये नॉर्मल वे में बात करता है, ठीक है। मैं उसके ऊपर बात करूंगा, थोड़ा रुक जाओ सर, I understand तुमने अच्छा बोला सर, मैंने तुम्हारे मन में जो सवाल है मैं इसको रेस्पेक्ट करता हूँ, बट ये एग्जैक्टली वैसे काम नहीं करता है जैसे तुम अभी सोच रहे हो। मतलब इस एग्जाम्पल के एंगल से मैं बात कर रहा हूँ।
हाँ सर ये लग्जरी गुड है ना बोलते हैं, नॉर्मल गुड्स में वो ऐसा ही रहता है ज़्यादातर टाइम मोस्टली।
हाँ मतलब वही थोड़ा सा अलग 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 थोड़ा पहलू है, सिचुएशंस है। मैं आऊंगा सर, जब सप्लाई में बात करूंगा तब मैं उस मैटर पे भी आप लोगों के साथ बात करूंगा, बट फिलहाल ऐसा नहीं कि सप्लाई कम हो जाएगा, ठीक है। उल्टा यहाँ पर सप्लाई तो बढ़ाया जाएगा रिसेंटली, ठीक है। अच्छा ठीक है, मैं अभी सप्लाई में बात नहीं कर रहा हूँ, इसलिए मैं बस इतना बोल रहा हूँ कि लॉ ऑफ डिमांड जो है ये प्राइस पे डिटरमाइन होते हैं, और जब हम लोग प्राइस को डिटरमाइन करके सप्लाई कर, सॉरी डिमांड करते हैं तो बाकी चीजों को कांस्टेंट कर देते हैं। इसी बात को अदर थिंग रिमेनिंग कांस्टेंट बोलते हैं, ठीक है। इसी पॉइंट को अदर थिंग रिमेनिंग कांस्टेंट बोलते हैं। और इसको ना डेफिनेशंस में और एक बात कहा जाता है, ceteris paribus. Other things being constant को लैटिन भाषा में बोलते हैं सेट्रिस पैरिबस।
ये वो एग्ज़ाम पे पूछ बोलते, लिखना भी पड़ता है और बहुत पॉपुलर पॉइंट है। सेटरिस पैरिबस माने other things being equal, demand of a commodity is inversely related to its price. When price increase, demand decrease, and when price decrease, demand increase. किसी भी प्रोडक्ट के केस में ऐसा होता है। एक्सेप्शनल अलग बात है, एक्सेप्शनल अलग बात है, मैं उसमें बात करूँगा, रुक जाओ। तो लॉ ऑफ़ डिमांड का जो बेसिक डेफिनेशन है, इससे हमें ये बात तो समझ में आ रहा है कि आईफोन का दाम अगर गिर जाएगा तो उसका डिमांड बढ़ जाएगा एंड वाइस वर्सा हो जाएगा। सर इसी डिमांड का जो डेफिनेशन है, इसके ऊपर बेस करके डिमांड शेड्यूल ड्रॉ किया जाता है, डिमांड शेड्यूल ड्रॉ किया जाता है। तो ये डिमांड शेड्यूल है, मान के चलते हैं प्रोडक्ट का दाम एक टका है, दो टका है, तीन टका, चार टका, पाँच टका। दाम जब कम है डिमांड ज्यादा होगा, पचास यूनिट डिमांड हो जाएगा। दाम और बढ़ जाएगा डिमांड घट जाएगा, दाम और बढ़ेगा डिमांड और घटेगा, दाम और बढ़ेगा डिमांड और घटेगा, दाम और बढ़ेगा डिमांड और घटेगा। एक बेसिक कॉन्सेप्ट है। या फिर उल्टा सोचो, दाम घटेगा, पाँच से एक होगा तो डिमांड भी दस से पचास हो जाएगा, ठीक है, वाइस वर्सा। तो इसे बोलते हैं डिमांड शेड्यूल। एक इंडिविजुअल प्रोडक्ट में बात की तो डिमांड शेड्यूल, और इसी चीज को जब मार्केट के हिसाब से बात कर लेंगे तो हो जाएँगे मार्केट डिमांड शेड्यूल। मतलब मार्केट में क्या है, एक प्रोडक्ट नहीं होगा और कस्टमर भी एक नहीं होगा, एक के जगह अनेक कस्टमर होगा। जैसे यहाँ पर एक एग्जाम्पल है टेबल में, A customer, B customer, C customer, तीन तीन कस्टमर है। अब तुम ए बी सी डी करके ए टू जेड कस्टमर लगा दो तो पूरा मार्केट का सिस्टम आ जाएगा। लेकिन तब भी कॉन्सेप्ट एक ही रहेगा कि दाम जब ज्यादा कम है तो डिमांड हाई है, दाम बढ़ेगा डिमांड घटेगा, दाम और बढ़ेगा डिमांड और घटेगा, मार्केट डिमांड ना, दाम और बढ़ेगा डिमांड और घट जाएगा, दाम और बढ़ जाएगा डिमांड और घट जाएगा, एंड वाइस वर्सा। दाम जब कम होता जाएगा, पाँच से चार डिमांड थर्टी वन से फोर्टी सेवन, चार से तीन डिमांड फोर्टी सेवन से सिक्सटी थ्री। ये किसी भी प्रोडक्ट में आप देख सकते हो। एक्सेप्शनल सिचुएशन अलग है, उस पर मैं बात करूँगा आपके साथ। सर ये तो पूरा लास्ट क्लास रिपीट कर दिया आपने। हाँ सर मैंने किया, लेकिन क्यों किया, इसके पीछे कारण क्या है? चलो एक काम करते, अब ये जो डिमांड कर्व है ना, ये एक इंडिविजुअल डिमांड कर्व है। ध्यान से जरा देखें सर, मैं आपके सामने ड्रॉ करता हूं, आप भी चाहो तो कॉपी उठा लो और ड्रॉ करना चालू कर लो मेरे साथ साथ। सर कैसे करोगे ड्रॉ? सर इजी है ना, सबको पता है, नहीं पता तो अभी पता कर लो। एक एक्स एक्सिस और एक वाई एक्सिस सामने लाओ, मैंने एक्चुअली ग्राफ पेपर जैसे प्लॉटिंग करते हैं, इसमें एक जीरो लगा दो सर, ये ओरिजिन कहते हैं इसको। अब मैं क्या करूँगा, वाई एक्सिस में प्रोडक्ट प्राइस को डिटरमाइन कर लूँगा और एक्स एक्सिस में क्वांटिटी को, ठीक है। ये मैथमेटिकल सिस्टम है, जिसको चाहिए होगा डिमांड को, मतलब जिसके बेसिस में काम होता है उसको एक्स एक्सिस में देते हैं और इसके ऊपर डिपेंड करता है उसको वाई एक्सिस में देते हैं।
अब मुझे आप मैथमेटिशियन ना बना दो सर, मैं सिर्फ एप्लीकेशन में बात कर सकता हूँ। क्यों किया गया इसका नॉलेज तो आप किसी मैथमेटिशियन से ही जाके पूछो। <laughs> अच्छा देखो, one two three four and five दाम है सर, प्रोडक्ट का दाम है, कोई भी प्रोडक्ट आप एज्यूम कर सकते हो सर। जब जब दाम कम है तब तब डिमांड हाई रहेगा, एक सिंपल एजम्पशन है सर। दाम कम है तो डिमांड हाई रहेगा, जब दाम एक टका तो डिमांड हाईएस्ट लेवल में फिफ्टी यूनिट्स डिमांड हो जाएगा। दाम थोड़ा सा बढ़ा दो, दाम थोड़ा सा बढ़ा दो, डिमांड थोड़ा कम हो जाएगा। दाम और थोड़ा सा बढ़ा दो, डिमांड और थोड़ा कम हो जाएगा, और थोड़ा बढ़ा दो, डिमांड और थोड़ा कम हो जाएगा। दाम और बढ़ा दोगे तो डिमांड सबसे कम हो जाएगा। इसको मैं क्वांटिटी से टेन, ट्वेंटी, थर्टी, फोर्टी, फिफ्टी, ठीक है, क्वांटिटी है दस यूनिट, बीस यूनिट, तीस यूनिट, चालीस यूनिट, पचास यूनिट। अब कुछ नहीं करना है सर, सिंपल जो जो पॉइंट मिला है इसको एक लाइन से कनेक्ट कर देना है। वाह, अच्छा कनेक्ट हो गया सर। जो आया इसको डिमांड कर्व कहते हैं, इसे डिमांड कर्व कहते हैं। और ये जो डिमांड कर्व मैंने ड्राइंग करने के टाइम पे आपने देखा होगा कि मैंने लेफ्ट साइड से राइट साइड में खींचा और ऐसे कहो तो ऊपर से नीचे की तरफ खींचा, ऊपर से नीचे मैंने टॉप टू बॉटम मैंने इसको डाउनग्रेड किया। सर इसका मतलब मैं ये कहना चाह रहा हूं कि डिमांड कर्व Downward slope होते हैं। Please try to understand, downward slope, demand curve downward slope होते हैं। अब इसी बात पे सर सबको डिमांड कर्व ड्राइंग समझ में आ गया? एक्चुअली मैंने थोड़ा फास्ट फास्ट क्यों बोला बोलो तो, क्योंकि ये सब बातें मैंने लास्ट क्लास में भी करवाया था, इसीलिए किसी किसी को लगता होगा कि सर रिपीट हो गया है, और किसी किसी को लगा चलो अच्छा है हम लोग वो सर ने वापस बता दिया, या किसी को लगा सर रिवाइज हो गया। चलो जिसको जो भी लगा है हम आगे बढ़ते हैं। अब क्वेश्चन ऑफ द डे, एक बहुत बड़ा सवाल का जवाब देने वाला हूं सर, इकोनॉमिक्स का ही सवाल है, मैं तो जवाब दूंगा बट तरीके से कि डिमांड कर्व Downward slope क्यों होता है, why does demand curve slope downwards, demand curve upward क्यों नहीं होता? ऐसे कोई बोलेगा सर ऐसा नहीं होता है डिमांड कर्व अपवर्ड, हाँ होता है, that is a exceptional situation.
बट हम लोग यहाँ पर एक्सेप्शनल का बात नहीं कर रहे हैं सर, एक्सेप्शनल बात नहीं कर रहे हैं, हम लोग रेगुलर बातें कर रहे हैं, हम लोग रेगुलर मैटर में बात कर रहे हैं, तो एक्सेप्शनल का बात अभी नहीं करेंगे, ठीक है। हम लोग रेगुलर पॉइंट में बात कर रहे हैं तो एक्सेप्शनल पॉइंट को नहीं लाएँगे, क्योंकि एक्सेप्शनल सिचुएशंस में डिमांड का अपवर्ड स्लोप होते हैं, but currently we are talking about regular situations. एक रेगुलर सिचुएशंस में डिमांड का ऑलवेज Downward slope होगा, but the question is why. Sir मुझे इतना बताओ, अभी तक मैंने जितना डिस्कशन किया, क्या आप लोग इस बात को समझ पाए सर? मैंने जस्ट लास्ट क्लास को रिपीट किया थोड़ा सा, थोड़ा ज्यादा नहीं, और फिर मैंने एक डिमांड कर्व ड्रॉ करना दिखाया आपको कि डिमांड कर्व किसी भी प्रोडक्ट का, किसी भी प्रोडक्ट का डिमांड कर्व कैसे ड्रॉ करना है। किसी इंडिविजुअल का डिमांड होता है, है ना, mister A, mister B, A B C D G, अ, कोई भी, राम श्याम यदु मधु, है ना, राम रहीम, जिसका भी नाम ले लो, डिसूजा, किसी का भी डिमांड आराम से आप ड्रॉ कर सकते हो कि जब प्रोडक्ट प्राइस ज्यादा होता है तो राम का एटीट्यूड क्या होता है, श्याम का एटीट्यूड क्या होता है, यदु का एटीट्यूड क्या होता है। एटीट्यूड टुवर्ड्स डिमांड, एटीट्यूड माने टुवर्ड्स डिमांड, कि वो ज्यादा लेगा कि कम लेगा। तो इन रेगुलर सिचुएशंस वो ऑब्वियसली दाम ज्यादा होगा तो कम कर देगा और दाम कम होगा तो ज्यादा कर देगा, इन रेगुलर सिचुएशंस ऐसा ही होता है। बट एक सवाल यहाँ पर जनरेट हो जाता है सर, और सवाल यही है कि डिमांड कर्व Downward slope क्यों होते हैं? सर प्लीज मुझे इतना बताओ सर कि अभी तक मैं जो बात आपसे कर रहा हूं, क्या आप लोगों को यहाँ तक बात समझ में आया? तो फिर मैं थोड़ा आगे बढ़ूँगा, मुझे भी थोड़ा मोटिवेशन मिल जाएगा। बोलो सर।
हाँ सर।
हाँ सभी को, हाँ क्रेश, मानु-, मनुषी, मानसी, साहिल, सोमनाथ, तिशा, तुषार, बोलो सर, क्लियर हो रहा है?
सर।
हाँ sir,
Yes sir.
Okay sir, ठीक है, मैं भी थोड़ा सा सिंपल हो जाता हूँ अभी। हाँ जल्दी जल्दी में पंद्रह मिनट का डेडलाइन आधा घंटा हो गया सर। देखो खुद ही खुद का बात रख नहीं पाते सर। बात रखने के लिए अगर काम ही ना हो तो ऐसा बात ना रखने से कोई खराबी नहीं है सर। आप खुद के हिसाब से ना बहुत कुछ जबरदस्ती बोल देते हो। अच्छा ठीक है सर, सॉरी, चलो। अच्छा यहाँ पर ना एक पॉइंट लिखा है, पॉइंट को थोड़ा गौर करिएगा, थोड़ा थोड़ा सा कंसंट्रेट करिएगा।
कहता है कि law of demand is a qualitative statement because it explain trend but not exactness. Actually ये बात सिर्फ डिमांड का नहीं है, ये इकोनॉमिक्स का ही बात है। इकोनॉमिक्स कभी भी एग्जैक्टनेस नहीं बोलता है सर, कभी भी। इकोनॉमिक्स कभी भी एग्जैक्ट बात नहीं कर पाता, ये ऑलवेज ट्रेंड को बताते हैं। सर एग्जाम्पल दो। सर बहुत एग्जाम्पल हो सकता है। जैसे इकोनॉमिक्स का एक बहुत बड़ा मिरर बोल सकते हो आप, इकोनॉमी का मिरर कहते हैं किसको? सर मैं तो डेली सुबह इसके बारे में पढ़ाता रहता हूँ, जो लोग शेयर मार्केट को पढ़ाई करते हैं या C S C S C M A final level में पढ़ाई करते हैं तो मुझे बोलना पड़ता है। तो अभी मैं आपको छोटा सा एक आइडिया दे रहा हूँ। निफ्टी सेंसेक्स माने शेयर मार्केट का एक पैरामीटर है। आप लोग आजकल काफी कॉन्शियस हो, ये सब बारे में जानते भी हो कोई कोई। सो, कहना क्या चाहते हैं सर? सर कहना ये चाहते हैं कि ये जो लास्ट वन मंथ में अगर आप निफ्टी का जस्ट अब लाइन ग्राफ से देखो, मैं अभी कैंडल स्टिक्स वगैरह में बात नहीं करूंगा, जस्ट आप लाइन चार्ट से ही देख पा रहे हो कि कभी मार्केट बढ़ा है तो कभी मार्केट गिरा है। जैसे आज कल कल भी मार्केट थोड़ा सा पॉजिटिव था, लेकिन आज मार्केट डाउन हो गया है। अब हर कोई कोशिश करता है कि मार्केट को जानने का कि भाई कल भी अच्छा करेगा, परसों भी अच्छा करेगा, ऑलवेज पॉजिटिव होगा, बट ऑलवेज पॉजिटिव नहीं होता है। और इसका ट्रेंड रेगुलर पहचानना इतना आसान चीज है नहीं कि मार्केट एक्चुअली कैसे बिहेव करेंगे, ये बहुत सारे पैरामीटर पे, इकोनॉमिक पैरामीटर पे ही डिपेंड करता है। तो जो ये बात समझ जाते हैं, जो इकोनॉमिक्स को समझते हैं, micro level economics, macro level economics, ठीक है, जो इस बात को दिल से समझ जाते हैं ना, इतना आसान बात नहीं है, कहना आसान है। बड़े से बड़े आदमी वॉरेन बफेट से लेकर राकेश झुनझुनवाला तक, वो भी फेलियर हो गए सर। सो मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि पॉसिबल नहीं है, पॉसिबल है, बट जितना भी अलग अलग तरीका इकोनॉमिक्स बताते हैं, हर तरीका में अपने आप को मास्टर बनाना समय समय का खेल है सर। और जब कोई इस चीज को कॉन्शियसली रियलाइज कर पाते हैं, वही मार्केट के बारे में एक प्रॉपर एजम्पशन लगा सकते हैं, एकदम एग्जैक्ट। लेकिन फिर भी उसे एग्जैक्टली नहीं बोलते, उसे ट्रेंड बोलते हैं, ठीक है, उसे एग्जैक्टनेस नहीं बोलते सर, ट्रेंड बोलते हैं। जो जितना अच्छा ट्रेंड समझ पाएगा वो मार्केट के साथ उतना अच्छा डिसीजन ले पाएगा और मार्केट से इनकम भी कर पाएगा। सर आप STOCK मार्केट का बात करके हम लोगों को लुभाते रहते हो, नहीं सर, मैं लुभाता कहाँ हूँ, ठीक है, मैं तो जस्ट आपको जो चीज चारों चारों तरफ होता है उसके बारे में बोलता रहता हूँ। सर आगे बढ़े, जिस सवाल का जवाब ढूंढने के लिए हम लोग निकले हैं। हाँ सर।
सवाल का जवाब ढूंढना है। Why does demand curve slope downward? इसको बताने के लिए एक इक्वेशन का हेल्प भी ले सकते हैं हम लोग। PE equals to AC equals to AC plus IE. Sir क्या है ये? सर पीई माने प्राइस इफेक्ट, एसी माने सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट एंड आई माने इनकम इफेक्ट। सर सब लिखा हुआ है ऐसे, substitution effect, income effect and P माने प्राइस इफेक्ट। सर माने ये इफेक्ट कहाँ से आ गया? सर इफेक्ट तो है। तो इस इक्वेशन को समझने के लिए ना थोड़ा सा गोताखोर लगाना पड़ेगा। सर माने, सर माने ऐसा है कि सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट क्या है ये आप लोगों को पता है। सर कहाँ पता? सर मैं आज तो स्टार्टिंग में ही बात कर रहा था, जिन लोगों को लग रहा था कि मैं रिपीट टेलीकास्ट कर रहा हूँ उनको भी रिपीट हो गया ना। मैं सुबह, सुबह नहीं, अर्ली ऑफ द क्लास में, आज का जो अर्ली डिस्कशन चल रहा था इकोनॉमिक्स में, उसको मैं क्लास का सुबह बोला। मैं वहाँ पर आपको यही बताने का कोशिश कर रहा था कि सर सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट होता है कि आप बाजार जाते हो, चाय की जगह कॉफी भी ले सकते हो, बीएमडब्ल्यू की जगह मर्सिडीज के बारे में सोच सकते हो, ऑल्टो के जगह नैनो के बारे में सोच सकते हो, है ना। जिसका भी ऑल्टरनेटिव आपको मिले आप उसके बारे में जरूर सोचते हो। सर इसके साथ डिमांड का Downward का क्या कनेक्शन है? बड़ा सवाल ना। ऑल्टरनेटिव के साथ डिमांड Downward होने का क्या कनेक्शन है? माने जबरदस्ती तो नहीं हो जाएगा? नहीं सर, कोई जबरदस्ती नहीं है। देखो जवाब तो मतलब एक ही ऑब्जेक्टिव है हम सबका कि डिमांड का Downward क्यों होता है। इसके लिए सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट क्या हेल्प करता है? जब किसी प्रोडक्ट का प्राइस गिरता है, it becomes relatively cheaper than the other substitute commodity. जब कोई प्रोडक्ट उसके करंट प्राइस से कम हो जाते हैं तो ये वो प्रोडक्ट, पर्टिकुलर वो प्रोडक्ट उसके सब्स्टिट्यूट प्रोडक्ट से सस्ता पड़ जाता है। It becomes relatively cheaper than the other substitute commodity, and this induces the consumer to substitute the commodity whose price has fallen for substitute commodity, which have now become relatively expensive. As a result of this substitution effect, the quantity demand of the commodity whose price has fallen, जिसका दाम कम हुआ है उसका डिमांड बढ़ जाता है। एग्जाम्पल, बहुत कुछ हो सकता है। एग्ज़ाम्पल बहुत कुछ हो सकता है। फिर भी आप लोगों के मन में कोई अच्छा एग्ज़ाम्पल हो तो बताओ, मैं वही बताऊँगा। कोई भी। Jio versus Airtel package price ले सकते हैं क्या? Airtel fibre plan postpaid plan sir एक छोटा सा चीज़ बता रहा हूँ। अच्छा जियो और आप लोगों ने कुछ बताया नहीं, इसलिए मैंने अपने मन में जो आया वही बता रहा हूँ, ठीक है? हो सकता है कि आपको मोनोटोनस लगे, बट फ़िलहाल तो दिमाग में यही आया तो यही बता देता हूँ सर क्या है, क्योंकि आप लोग भी यूज़ करते हो कि अगर किसी को फाइबर प्लान लेना है या पोस्टपेड प्लान लेना है तो वो एयरटेल और जियो के बीच में देखता है। जैसे यहाँ पर बता रहे कि Airtel has cheaper plan with 40 GB data for 399, Jio has a cheaper plan with 30 GB data and unlimited 5G data for 299. Jio always family add-ons with extra data of 399, while Airtel does not have any fa free family add-ons. Both operators have unlimited calling, SMS and their own app service. Sir, मैं डिटेल्स में नहीं जाऊँगा, मैं बस आपको पूछूँगा कि अगर आपको एयरटेल में आप आप एयरटेल यूज़ करते हो और आपको जब जियो थोड़ा सा same product, same same kind of product थोड़ा सस्ता रेट में देगा, मैं आपको पूछता हूँ कि क्या आप शिफ्ट करोगे जियो में? Hello, similar kind of product अगर आपको एयरटेल के जगह जियो देता है और वो भी थोड़ा सस्ता रेट में देता है, तो क्या आप शिफ्ट कर कर सकते हो? या आपका बात नहीं कर रहा हूँ, आमतौर पे लोगों का बात कर रहा हूँ, क्या लगता है पब्लिक एट लार्ज क्या डिसीज़न लेगा?
हाँ सर शिफ्ट कर जाएँगे।
कर जाएँगे ना सर, बस यही बात है। तो अगर शिफ्ट कर जाएगा तो जियो का डिमांड पहले से बढ़ जाएगा और एयरटेल का डिमांड एयरटेल का डिमांड गिर जाएगा, है ना? नो डाउट, ऐसा ही तो होता है, ऐसा ही तो होता है। अब इस बात पे मैं आपको जिस बात को डिस्कस कर रहा था, बस सिंपल सी बात कहा, when price of a commodity fall, जैसे कि जैसे मैंने बोला कि दोनों रिलायंस एयरटेल एंड जियो 399 में ही चल रहा था, बट जियो ने अचानक से बोला कि 399 का जो प्राइस है ये 329 पे मिलेगा। तो काफी सारे लोग हो सकता है एयरटेल में रिचार्ज करने के जगह जियो में रिचार्ज कर ले, क्योंकि सत्तर टका सेव हो रहा है। वही बात कर रहा हूँ। तो जब जो प्रोडक्ट का दाम कॉम्पिटिटिवली कम हो जाता है with compare to substitute commodity, इसके कारण कंज्यूमर सब्सटीट्यूट कमोडिटी पे शिफ्ट हो जाते हैं।
which have now become relatively expensive. कौन सा? माने एयरटेल कंपैरेटिवली एक्सपेंसिव हो जाएगा। As a result, as a result of this substitution effect, quantity demand of the commodity, जिसका दाम कम हुआ है उसका डिमांड बढ़ जाता है। मतलब मैं सिंपल यही बात करना चाहता हूं कि हम लोग जब डिमांड कर्व ड्रॉ करना सीख रहे थे, हम लोग जब डिमांड कर्व ड्रॉ करना सीख रहे थे, अभी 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 बता रहे थे ना कि जब दाम कम होता है तब डिमांड ग्रो करता है। तो मेरा सवाल इतना सा है, आपने क्या देखा? क्या सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट और सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट के कारण जब दाम कम होता है तब डिमांड ग्रो कर रहा है, ये और नो? और अगर दाम कम होगा और डिमांड बढ़ेगा तो डिमांड कर्व भी Downward होगा। इतनी सी बात है। मतलब दाम कम होना चाहिए और डिमांड बढ़ना चाहिए। अगर दाम कम होगा और डिमांड बढ़ेगा तो डिमांड कर्व Downward होगा। इतनी सी बात है, मुझे किसी से प्यार नहीं है। बोलो सर, कोई डाउट है तो पूछो कि सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट Downward का डिमांड कर्व को Downward कैसे कर रहा है? Because Downward होने का बेसिक कैरेक्टर यही है कि दाम कम होना चाहिए, डिमांड बढ़ना चाहिए। तो अगर सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट ओवरऑल मार्केट में दाम को कम करने में हेल्प करता है, कस्टमर का जो इच्छा है कि भाई जिसका दाम कम होगा हम उधर शिफ्ट हो जाएंगे, अगर क्वालिटी ऑफ सर्विस सेम रहे तो कस्टमर का वही कॉन्सेप्ट, वो जैसे ही देखा दाम कम हुआ डिमांड बढ़ गया उस प्रोडक्ट का और ऑटोमेटिकली डिमांड का Downward शिफ्ट हो गया। हेलो, कुछ तो कहो सर, बात समझ में आया कि नहीं, इतना तो बताओ मुझे।
हाँ सर।
Yes sir.
तो I think ये बात समझ में आ गया कि सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट किस तरह से डिमांड का आपको Downward करता है। अब इनकम इफेक्ट भी देख लो भाई। इनकम इफेक्ट माने इसके बारे में भी मैं स्टार्टिंग में बात कर रहा था, इसीलिए रिपीट किया। इनकम इफेक्ट वही होता है ना कि कस्टमर का इनकम बढ़ता है तो प्रोडक्ट का डिमांड में चेंजेस आ जाता है। When price of a commodity falls, the consumer can buy more quantity of the commodity which is which which is given income. As a result of fall in price of the commodity, consumers' real income or purchasing power increases. This increase induces the consumer to buy more of the same commodity, and this is called income effect. Sir ये बात कुछ ऐसा है, ये थोड़ा सा अलग एंगल से बात कर रहे हैं। अगर मार्केट में कोई प्रोडक्ट सस्ता दिखे, आप क्या करते हो? आप ये कहना क्या गलत होगा कि अगर कोई प्रोडक्ट पहले से सस्ता दाम पे मिल रहा है तो क्या कस्टमर बोल सकता है कि मैं <laughs> मेरा इनकम बढ़ गया? सर बात थोड़ा अलग लेवल में बोल रहा हूं मैं। चलो टमाटर क्या दाम चल रहा है?
अरे टोमेटो क्या दाम चल रहा है? डेढ़ सौ टका चल रहा था कुछ दिन पहले तक, कम हुआ है क्या? सर बात को समझो, बार बार बोल रहा हूँ कि अरे बाबा दाम और बढ़ गया, माथा खराब कर देगा क्या? अब तो थ्री इडियट्स का डायलॉग याद आ रहा है। कुछ दिन बाद तो टमाटर इतनी इतनी थैलियों में सोनार के दुकान में मिलेगा, क्या कहते हो? ऑब्वियसली नॉर्मल लोकल मार्केट में थोड़ा कम होगा क्योंकि ये बिग बास्केट का प्राइस है, फिर भी 216 टका केजी, भयंकर हालत है सब, भयंकर हालत है सर। 216 टका केजी, चाहे कोई भी नाम से बेचो भाई, टोमेटो का दाम 216 टका केजी नहीं होना चाहिए। कितना होना चाहिए? 50 टू 80 रुपीज केजी। 80 भी फिर भी, फिर भी थोड़ा ज्यादा है, 50 से 60 इज रीजनेबल प्राइस। अब मैं आपको क्या बताता हूँ, सुनो। अगर कोई इंसान मिस्टर ए मार्केट जाते हैं वीकली एक बार, 500 टका लेके 500 रुपीज स्पेंड करते हैं, अगर एक केजी टोमेटो में 216 टका खर्चा हो जाएगा, बाकी क्या करेगा, क्या खाएगा और क्या पचाएगा? तेरे प्यार में मुझको क्या मिला, मैंने टमाटो के प्यार में मुझको क्या मिला सर? आप समझ गए मैं क्या कहना चाहता हूं। टोमेटो के प्यार में मुझे क्या मिला, बाबा जी का, अब समझ गए, छोड़ो सर। मैंने 500 टका मेरा वीकली स्पेंडिंग है, अगर 500 टका में से 216 टका अगर टोमेटो में चला गया, बचा कितना? 316। बाकी ग्रोसरीज हैं, अच्छा ग्रोसरी छोड़ो, सब्जी और भी तो है, आलू प्याज वेजिटेबल्स, जो सीजनल वेजिटेबल्स सभी तो चाहिए, लेकिन सारा पैसा तो ये खा गया। तो मेरा कहने का मतलब इतना है कि दाम सेम इनकम पे, सेम इनकम की हालत में अगर कोई प्रोडक्ट का दाम बढ़ जाता है, वो कस्टमर को गरीब बना देता है। You, you will become a poor sir, yes और नो? इसे महँगाई कहते हैं। इन्फ्लेशन इंसान को गरीब बना देता है, हाँ या ना?
हाँ सर।
है ना? इन्फ्लेशन इंसान को गरीब बना देता है। जो रिच है वो मिडिल क्लास हो जाएगा, जो मिडिल क्लास है वो लोअर मिडिल क्लास हो जाएगा, जो लोअर मिडिल क्लास है वो लिस्ट से बाहर हो जाएगा। क्या बोलते हैं उसको? BPL, below poverty line, line में ही नहीं है। मैंने टमाटर तो, तो छू नहीं सकता, बीपीएल वाले तो टमाटर छू नहीं सकता। लोअर मिडिल क्लास भी मार्केट में जाते हैं ना, टमाटर देखते हैं और साइड हो जाते हैं। कौन से जीने से समझ में आता है, टमाटर देखते हैं और साइड हो जाते हैं। भाई छोड़ो भाई, बिना टमाटर का खाना पका लेंगे। सर कहना क्या चाहते हो? अरे कुछ नहीं सर, इनकम इफेक्ट का बात कर रहा हूं, वो भी जिंदगी का बात, सब जिंदगी का बातें हैं सर, कोई आउट ऑफ वर्ल्ड बातें नहीं है। When the price of a commodity falls, consumer can buy more quantity of the commodity with his given income, obviously. या फिर उसी पैसे से दूसरा प्रोडक्ट भी खरीद सकते हैं। मैं अगर सिंपल उसी प्रोडक्ट में रह के बात करूं, अगर दाम गिर जाए 216 टका केजी से अगर टमाटर का दाम नॉर्मल रेट में आ जाए, 50 टका हो जाए, हो सकता है कस्टमर क्या करेगा, 2 केजी लेके आ जाएगा, क्योंकि उसको आदत था दो सौ, दो सौ टका केजी खरीद, खरीदने का। या तो वो ज्यादा खरीद लेगा या फिर उसका इनकम बढ़ जाएगा तो उससे दूसरा प्रोडक्ट परचेस कर लेगा। As a result of fall in price of the commodity, consumers' real income or purchasing power increases. जब भी 216 का चीज 50 टका केजी में आ जाएगा, उसका परचेसिंग पावर बढ़ जाएगा, वो, वो रीच हो जाएगा। एंड दिस इंक्रीज, ये जो इनकम बढ़ जाना, परचेसिंग एबिलिटी बढ़ जाना, this increase induce the consumer, उसको बाध्य करेगा to buy more of the same commodity, है ना, ऑटोमेटिकली शिफ्ट हो जाएगा। अच्छा चलो टमाटर कोई बोलेगा सर 1 केजी तो इससे ज्यादा क्या करेगा, जो चीज इंसान को पसंद आता है ना वो 1 केजी क्या 2-3 केजी ले लेता है। जैसे मैंगो का सीजन गया कुछ दिन पहले, जब स्टार्टिंग में मैंगो मार्केट में आया तो 200 टका केजी चल रहा था। कुछ दिन बाद जब वही मैंगो 50 टका 60 टका केजी में आया तो सेम पर्सन 1 केजी के जगह 3-4 केजी इवन 5 केजी का पेटी लेके घर आ गया। हाँ या ना, इतना सा बताओ सर।
अरे बोलो जरा, है ना? बस वही तो ज़िंदगी का खेल है। कॉन्शियसली जीने से समझ में आता है। और कुछ नहीं है। इकोनॉमिक्स बोला ना सर, पैसा का सब्जेक्ट है, लेकिन ज़िंदगी का बात करता है, हवा का बात नहीं करता। मैंने कोई ऐसा बात नहीं करेगा जो आपको आसमान से उड़ाएगा और फिर नीचे टपका देगा, ऐसा नहीं है, एकदम रियलिटी में बात करता है। वो आसमान से, आसमान में लटका, खजूर पे लटका, हाँ वैसा वाला नहीं है, जो भी हो। तो यहाँ पर फिर से बात कर रहा हूँ सर कि जब आपका परचेसिंग पावर बढ़ जाता है due to fall in the price of the commodity, आप सेम प्रोडक्ट ज़्यादा ले लोगे, इसमें भी प्रोडक्ट का डिमांड बढ़ जाता है, and this is called income effect. Again again try to understand, demand curve downward होने के लिए क्या कंडीशन फुलफिल होना पड़ता है? दाम कम होना चाहिए, डिमांड बढ़ना चाहिए। मैंगो दो सौ टका केजी में कस्टमर जाके एक केजी लेता था, उसके पास पैसा बचता नहीं था। ऐसे मेरा आदत होता है, कोई भी सीजनल फ़ूड खाना हो या सब्ज़ी हो, जब दाम ज़्यादा होता है ना, मैं लेके आता हूँ। जो स्टार्टिंग एकदम टाइम, मतलब स्टार्टिंग में जब आता है, ये मेरा थोड़ा आदत है, घर में आके डांट भी पड़ता है, वो अलग बात। जैसे ठंड के टाइम पे गोभी खा खा के लोगों का खराब दिमाग खराब हो जाता है ना, तो फिर मैं गोभी खाना बंद कर देता हूँ, फूल गोभी या बत्ता गोभी जो भी बोलो, बंदा गोभी। फिर मैं बोल दुकानदार को बोलता हूँ कि दादा पटल दे दो, और परवल ना ठंडे के टाइम पे फ्रेशली आता है, लेकिन उस टाइम पे परवल का दाम तीन सौ टका केजी, चार सौ टका केजी। ज्यादातर लोग ज़ोर से जो 200 ग्राम लेता है, मैं 500 ग्राम कभी कभी एक केजी भी ले लेता हूँ। तो घर पे आने के बाद ना डांट पड़ता है, लेकिन मैं ये सोच के लाता हूँ कि अभी जो स्वाद लगेगा ना, ये स्वाद बाद में नहीं लगेगा। तो वो अलग बात है सर, पसंद का बात है। लेकिन मैं कहना क्या चाह रहा हूँ, लेकिन वही परवल जब बाद में, लेकिन उसमें ज्यादा ज्यादा बार परचेसिंग नहीं करता हूँ मैं। क्यों? <laughs> क्योंकि डांट पड़ेगा। चार सौ टका केजी पटल कौन खाएगा भाई, आम इंडियन तो पसंद नहीं करेगा सर। लेकिन यही पटल जब बाद में साठ टका केजी हो जाएगा, मार्केट में जाके एक केजी परवल लाने में या दो केजी परवल लाने में मैं दो बार नहीं सोचूँगा। मकसद एक ही है, प्राइस का गिरना, डिमांड का बढ़ना, चाहे इस बार रीजन इनकम इफ़ेक्ट ही क्यों ना हो। क्लियर है? डिमांड का Downward क्यों होता है, उसका दूसरा बड़ा रीजन बोलो सर। दूसरा बड़ा रीजन, अब परवल से समझो, मैंगो से समझो, आपका पसंदीदा कोई भी प्रोडक्ट से समझ लो, आपका इच्छा, बस कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। बोलो sir, substitution effect and income effect, clear?
अरे बोलो सर, चुप ना रहो, कुछ तो बोलो। हाँ बोल दो जरा। মনস্বী বুঝতে পারছিস? मानसी, साहिल, क्रेश,
হ্যাঁ হ্যাঁ স্যার, হ্যাঁ স্যার।
ओके ओके सर, दिशा, सोमनाथ, सुमित, समझ में आ रहा है ना सर?
हाँ सर।
तुषार का आवाज नहीं आ रहा है, तुषार कहाँ है? तुषार समझ में आ रहा है? तुषार नहीं है, कहाँ चला गया? ओके अच्छा देखो, तो नंबर ऑफ कंज्यूमर्स, अब, अब यहाँ पर एक इंटरेस्टिंग चीज आने वाला है कि ultimately substitution effect and income effect ये दोनों चीज मिलके प्राइस इफेक्ट बन जाता है, है ना? क्योंकि हर बार आप प्राइस से ही तो बात कर रहे हो, एक बार सब्स्टिट्यूशन की तरफ से देखा, एक बार इनकम की तरफ से देखा, और दोनों मिलके अल्टीमेटली प्राइस इफेक्ट बन गया। एंड थर्ड पॉइंट आता है नंबर ऑफ कंज्यूमर का, मतलब demand curve Downward slope होने के तीसरा रीजन। ऐसे चार मेन रीजन होते हैं। तीसरा रीजन है number of consumer. When price of a commodity is relatively high, only few consumers can afford to buy it. And when its price fall, more number of consumers would start buying it because some of those who previously could not afford, जो पहले नहीं कर पाता था, अभी वो आएगा, and now afford to buy it. Thus, when the price of a commodity fall, the number of its consumer increases, and this also tends to raise the market demand for the commodity. Market में कुछ प्रोडक्ट पहले काफी महँगा मिलता था, आजकल उसको सस्ता कर दिया गया, और जैसे धीरे-धीरे सस्ता हो रहा है, नंबर ऑफ कस्टमर उसका ग्रो हो रहा है, और क्योंकि नंबर ऑफ कस्टमर ग्रो हो जा रहा है, तो जिनको पहले थोड़ा एक्सपेंसिव फीलिंग्स आता था वो थोड़ा बंद होने लगा। जैसे आईफोन का ही मैं अगर बात करूँ, आजकल ऐसा हो गया, एक जमाना था जब आईफोन हाथ में रख के लोग प्रेस्टीज वैल्यू लेता था, आजकल थोड़ा कम हो गया ना, क्योंकि आजकल सत्तर हजार का एक फोन खरीदना एक आम सी बात हो गया है। क्या बोलते हो आप लोग? क्या आईफोन का पहले वाला बात है, दस साल पहले या पंद्रह साल पहले आईफोन अगर किसी के पास होता था तो बगल वाला ना झाँक के देखता था भाई सच में आईफोन है कि आईफोन का कैप लगा के घूम रहा है।
और जिसके पास भी होता तो वो हाथ में आईफोन का जो लोगो है वो ऐसा रखता था जैसे दुनिया को पता चले कि भी उसके पास आईफोन है। बट आजकल ऐसा बात नहीं है। मैं जितना फील किया मैं वही बता रहा हूँ। हो सकता है किसी सोसाइटी में अभी, अभी भी है, बट पहले से कम हो गया है, क्योंकि पहले तो सिर्फ रिच लोग ही फील कर, फील करता था कि मेरे पास आईफोन है। आजकल रिक्शा वाला भी ले रहा है, तो जो बंदा अपने आप को बॉस समझ के रिक्शा वाले के रिक्शा में चढ़ रहा है, देख रहा है रिक्शा वाला के पास ही आईफोन है, फिर वो सोचता है कि आईफोन से भी बेहतर कुछ आए तो वो वाला ले लेंगे या आईफोन का लेटेस्ट वर्जन ले लेंगे। ना कहने का मतलब बस इतना सा है कि जब किसी चीज का दाम कम हो जाता है, पहले से ज्यादा कंज्यूमर उस पर शिफ्ट हो जाते हैं, इसमें भी डिमांड को इफेक्ट करता है। मतलब वही बात, जब दाम कम हो जाए डिमांड बढ़ जाए, Downward slope हो जाए। मतलब हर केस में एक चीज कॉमन है सर, दाम का कम होना और डिमांड का बढ़ जाना। हर केस में ये चीज कॉमन है, चाहे इफेक्ट सब्स्टिट्यूशन का हो, चाहे इफेक्ट इनकम इफेक्ट का हो, चाहे इफेक्ट नंबर ऑफ कंज्यूमर्स का हो। ये बात तो तय है सर कि दाम कम होना है और डिमांड बढ़ना है। तो हर बार ये होते होते डिमांड का Downward slope हो ही जाता है। सर ये तो हो गया तीन। चौथा बात क्या है? हाँ, ये तो हीरो पॉइंट है सर, इसे कहते हैं law of diminishing marginal utility. Sir इसको, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, very very important, law of diminishing marginal utility. Sir ये जो कॉन्सेप्ट है ना, ये एक्चुअली कंज्यूमर बिहेवियर का एक कॉन्सेप्ट है। क्या कॉन्सेप्ट है बोलो तो? ये जो मार्जिनल यूटिलिटी, अच्छा सबसे पहले एक चीज मुझे बोलना चाहिए, यूटिलिटी का क्या मतलब होता है? इन सिंपल हिंदी में, बंगाली में क्या मतलब रखते हैं हम लोग यूटिलिटी का?
सर वो जो सेटिस्फेक्शन मिलता है हमें कोई गुड्स कंज्यूम करने से।
सेटिस्फैक्शन के साथ कोई गुड्स कंज्यूम करना। Very good sir, very happy with your answer. मैंने इन सिंपल आपके लिए किसी प्रोडक्ट या सर्विस का जरूरत कैसा है, है ना, तभी तो वो आपको सेटिस्फाई करता है। ज्यादा जरूरत सेटिस्फाई कर दिया तो आप ज्यादा यूटिलिटी लग, मानने लगोगे, कम सेटिस्फाई किया तो कम यूटिलिटी मानने लगोगे। Very good sir. Now the big question is that ये यूटिलिटी धीरे धीरे कम हो जाता है नॉर्मल प्रोडक्ट पे।
होता है sir, in in a regular sense होता है।
हाँ तो जो आपने गोभी का एग्जांपल दिया विंटर में।
हाँ वेरी गुड सर, मैंने गोभी का एग्जांपल दिया कि विंटर में गोभी खाते खाते ऐसा लगता है कि अब गैस होने लगता है, है ना, और गोभी नहीं खाएँगे गैस होगा, फिर लास्ट में तो परचेस करने इच्छा ही नहीं करता। जैसे अभी बहुत दिन हो गया ना गोभी नहीं खाए, तो मार्केट में तो आजकल थोड़ा मिल जाता है। पहले के जमाने में तो सर मतलब सीजन के बिना मिलता नहीं था, बट आजकल तो ऑफ सीजन में भी बहुत सारा चीज मिल जाता है। अच्छा, इसका एक मैं अलग एग्जांपल लेता हूँ, मतलब ये मेरा बड़ा पॉपुलर एग्जाम्पल है और सबको अच्छा लगता है, इसीलिए लेता हूँ मैं। ये एग्जाम्पल थोड़ा सा एडवेंचर वाला एग्जाम्पल है। बोलो कहाँ जाना है एडवेंचर करने? सर आपका इच्छा, जहाँ इच्छा लेके जाओ, कोई बात नहीं सर, अच्छा लगेगा, मैं ऐसा जगह में जाऊँगा आपको अच्छा लगेगा। एडवेंचर करने जाना है ना, थोड़ा रिस्की एरिया में जाना है। सर कहाँ जाए? सर जहाँ जाके जिंदगी लाइफ थ्रेड में आ जाए। सर डेजर्ट में चले? सर क्यों डेजर्ट में क्यों जाना है? क्योंकि सर मार्जिनल यूटिलिटी समझ रहा है। सर जरूरी है क्या? अरे सर दो मिनट बता देता हूँ, मैं नॉर्मली करता हूँ ये वाला एग्जाम्पल, आपको भी थोड़ा सा घूमने का मौका मिल जाएगा। आप लोग नाम तो सुने होंगे सहारा डेजर्ट का, तो मैं भी सहारा डेजर्ट में जाना हूँ। भयंकर सा एरिया में आ गए सर, सहारा डेजर्ट, ठीक है, पूरा पूरा अफ्रीका में दिख जाता है। अब मैं सहारा डेजर्ट में आपको, चलो यहाँ पर कोई मॉडल गया है सर शूटिंग करने, चलो अच्छा है सर, इसमें अच्छा क्यों है मैं बताता हूँ क्यों अच्छा है। मानो ये रेगिस्तान में पहुँच गया, अब इनको प्यास लग सकता है ना, ऐसे तो ये बड़ा सज धज के गए हैं, ऐसा लगता है कि प्रिपरेशन लेके गया है, इनके पास पानी वगैरह सब अवेलेबल है, लेकिन मान के चलते हैं कि कोई ऐसे रेगिस्तान में पहुँच गया और उनके पास कुछ नहीं है, ठीक है, उनके पास कुछ नहीं है, पीने का पानी तक नहीं है, और जो पानी उनको दिख, दिखता है ना वो पानी नहीं है, वो तो आपको समझ गए वो क्या होता है। सर अब ऐसी हालत में अगर आप चाहो तो लोगों को पानी बेच सकते हो, मानो कि आप लोकल हो सहारा डेजर्ट में, ठीक है, एग्जाम्पल ले रहा हूँ सर, ज्यादा सीरियसली मत ले लेना। मानो कि आप सहारा डेजर्ट के लोकल हो, तो आपको पता है कि यहाँ पर कभी-कभी कोई ना कोई मुर्गा आता है एडवेंचर करने और फंस जाते हैं। फिर आप उनके पास ग्लास लेके जाते हो पानी का, बट ऐसे नहीं जाते हो सर, बेचने के लिए जाते हो, क्योंकि वो बंदा अपने जिंदगी से हाथ धोने बैठेगा अगर ज्यादा देर तक उसको पानी नहीं मिलेगा तो।
ग्लास ऑफ वाटर, ठीक है, ग्लास ऑफ वाटर। सर अगर कोई जिंदगी के साथ लड़ रहा है तो पानी के लिए ज्यादा दाम देगा कि कम दाम देगा? मुझे इतना बताओ सर। जो बंदा डिहाइड्रेशन से मर रहा है, जिसको डिहाइड्रेशन जिंदगी में हुआ है उनको पता है, वो पानी के लिए आपको ज्यादा दाम दे देगा अगर, क्योंकि पानी अवेलेबल नहीं है, पानी का सप्लाई नहीं है यहाँ पर, वाटर सप्लाई यहाँ पर नहीं है। तो अगर बंदा यहाँ पर पहले तो भी हंस रहा है पर दो घंटा बाद डिहाइड्रेशन में मरेगा। ऐसे हालत में आप एक लोकल होने के नाते यहाँ पर पानी बॉटल बेचने चले गए, तो मुझे इतना बताओ, आपके पास पाँच बॉटल पानी है या ग्लास ऑफ वाटर है। अब ये जो ट्रैवलर एडवेंचर के लिए गया है, ये आपको पर ग्लास पानी के लिए अच्छा दाम देगा, यस और नो? मैं आपको थोड़ा सा सुविधा करता हूं। मानो इनके पास दस लाख रुपया है, ये चाह रहा है कि ये पानी इनको तो चाहिए नहीं, तो ये बचेगा नहीं तो दस लाख पॉकेट में रह के क्या करेगा। तो मैं दाम लगाता हूं सर, आप सोच रहे हो कि इनसे अच्छा खासा प्रॉफिट करना है, एक एक ग्लास पानी, एक एक ग्लास पानी, ठीक है, पांच हजार टका में बेचना है, फाइव थाउजेंड रुपी पर ग्लास। मैं थोड़ा सा बढ़ा के बोल रहा हूं शायद, बट ट्राई टू अंडरस्टैंड। तो मुझे इतना बताओ, पहला ग्लास पानी के लिए बंदा पांच हजार देगा, ये सर नो? बंदा डिहाइड्रेशन पे मर रहा है,
देगा।
देगा। जो बंदा डिहाइड्रेशन पे मर रहा है, रेगिस्तान में, सहारा में जा गया है सर, वो पांच हजार देगा। अच्छा, सेकंड ग्लास पानी के लिए भी पांच हजार दे देगा या थोड़ा बार्गेन करेगा?
बार्गेनिंग कर सकता है।
बार्गेनिंग कर सकता है, मैं मान के चलता हूं चार हजार। थर्ड ग्लास पानी के लिए
सर दो गिलास पानी काफ़ी नहीं होगा तब उसके बाद भाग जाए।
नहीं का, क्यों काफी है सर? वो फंस गया है, उसको थोड़ा वापस भी तो लेके आना है, कुछ रास्ते में भी तो चाहिए, नहीं करेगा? हाँ, अरे इसको वहां से निकलना है, रास्ते पे नहीं चाहिए, रास्ते में कहाँ मिलेगा पानी, आप बताओ मुझे। एडवेंचर बोल रहा हूँ सर।
तो सर जैसे आया होगा वैसे चला जाएगा।
हाँ, पैसा है
जैसे आया जैसे आया होगा वैसे चला जाएगा।
नहीं सर, ऐसा नहीं होता है, आपको पता है। अब कोई एडवेंचर करने निकला निकलता है ना, आप देख लेना सर अपने जिंदगी में भी कभी अगर ऐसा कोई करता है, जब एडवेंचर का भूख आता है बंदा निकल पड़ता है। ये चीज सिर्फ वही सोच सकता है जो कभी इस बात को रियलाइज किया है। लेकिन जब बंदा फंस जाता है ना, जब उसका शरीर छोड़ देता है, तब उसको आसपास का ज्ञान तो नहीं होता है, तब वो ना अपने जिंदगी को बचाने के लिए कुछ भी करेगा।
कुछ भी करेगा, ठीक है, हम लोग इमेजिनेशन ले रहे हैं सर, आप अपने हिसाब से सोच सकते हो, बट मैं थोड़ा सा कहानी बना रहा हूँ, कोई बात नहीं सर। चलो मैं मान लिया तीन हज़ार का ग्लास देगा, और सबसे लास्ट वाला जो ग्लास है ये वो सोच रहा है कि थोड़ा एक्स्ट्रा रिजर्व करने के लिए, तो बोल रहा है कि भाई इसके लिए तो मैं हज़ार दूँगा, ठीक है। अब जो बंदा बेचने आया है वो तो सर जितना भी अगर हज़ार टका भी ग्लास का बेचे ना उसको तो भी प्रॉफिट है। तो मैं यहाँ पर सप्लायर के एंगल से नहीं सोच रहा हूँ सर, ठीक है, मैं यहाँ पर सप्लायर के एंगल से बिल्कुल नहीं सोच रहा हूँ। जो सोच है सारे के सारे खेल कंज्यूमर के एंगल से है। सर ये जो बात आप सोच रहे हो ना, डीएमयू का concept, law of diminishing marginal utility, आप ज़िंदगी में कभी नहीं भूलोगे। आपको याद रहेगा कि सर ने एक दिमाग खराब करने वाला कहानी बना बताया था डीएमयू समझाने के लिए। तो सर आपने देखा होगा कि डिहाइड्रेशन के लिए ये एडवेंचर लेवल ट्रैवलर पहला ग्लास पानी पाँच हज़ार दे रहा है, इसके बाद इसका डिहाइड्रेशन तो दूर हो जाएगा, पर सेकेंड ग्लास पानी भी पिएगा क्योंकि प्यास बहुत ज़ोर का था, तो चार हज़ार टका सेकेंड ग्लास के लिए, और थर्ड एंड फोर्थ के लिए ये थोड़ा सोच रहे कि अभी तो यहाँ से निकलना है पर रास्ते में भी तो कुछ चाहिए, तो थोड़ा दो ग्लास पानी रास्ते के लिए भर लिया और उसके लिए भी थोड़ा और कम दाम दिया। सिंपल सी बात है, जैसे जैसे यूटिलिटी कम होता गया वैसे वैसे प्रोडक्ट का दाम भी कम होता गया कंज्यूमर के एंगल से। वो अलग बात कि सप्लायर कम करेगा कि नहीं करेगा, that's a different thing, but मान के चलते हैं कि यहाँ पर सप्लायर हर केस में प्रॉफिट कर रहा है, ठीक है, सप्लायर हर केस में प्रॉफिट कर रहा है। मैं आपको सप्लायर एंगल भी बताता हूँ, रुक जाओ, लेकिन फिलहाल आप इतना समझ गए होंगे कि यूटिलिटी जब कम हो जाता है कंज्यूमर ऑलवेज कम पे करना चाहता है। इसका मैं आपको रियल लाइफ भी बता देता हूँ। ये तो था सहारा डेजर्ट में एडवेंचर वाला। अब रियल लाइफ में जैसे गोभी वाला एग्जाम्पल तो आपने देख ही लिया, बट इसका एप्लीकेशन कुछ देना पड़ेगा ना। गोभी में तो मैंने तो बस अपना इच्छा बताया, लेकिन रियल रियल में ऐसे बहुत होता है। जैसे एक लीटर सरसों तेल अगर किसी को खरीदना है, एग्जाम्पल के लिए मस्टर्ड ऑयल ले लेता हूँ, मस्टर्ड ऑयल। अच्छा, आप लोग भी जानते हो कि जब दुकान में हम हम लोग कोई भी चीज एक लीटर परचेस करते हैं उसका दाम ज्यादा होता है कि पांच लीटर परचेस करने में दाम सस्ता पड़ता है? मैंने कॉम्पिटिटिवली पर लीटर बात कर रहा हूँ।
हाँ सर, एग्जाम्पल के लिए बात कर रहा हूँ कि नॉर्मली ऐसा होता है ना कि आप एक लीटर का पाउच लो तो आप अगर पर लीटर में सौ टका देते हो, पाँच लीटर लेने से थोड़ा सस्ता नहीं पड़ जाएगा? हेलो, ऐसा होता है कि नहीं होता?
पाउच का प्राइस तो सेम ही रहेगा ना, वो तो लूज लेने से होगा।
अरे तुम डिबला छोड़ो ना, मैं ये बोल रहा हूँ कि एक लीटर का पाउच, मुझे यहाँ पर इमेज नहीं दिख रहा है तो क्या करूँ मैं। एक लीटर का पाउच का दाम सौ टका पर लीटर है। मैं बोल रहा हूँ कि अगर यही चीज तुम पाँच लीटर में लेने जाओ, डबला छोड़ दो सर, डबला का दाम अलग होता है इसलिए दाम ज्यादा हो जाता है, वो बात अलग है। आप जब अब इस बात का जवाब दोगे, अगर आप वही चीज पाँच लीटर लेने जाओगे तो पाँच सौ टका पे करोगे कि कम पे करोगे? थोड़ा जिंदगी का
हाँ सर थोड़ा कम पे करना चाहेंगे।
और मार्केट में मिलता है कम, ज्यादा लेने से कम आपको अवेलेबल होता है,
ज़्यादा में कम होगा।
होता है कि नहीं होता? जब आप कोई भी चीज का सेम चीज का चीज आप जब ज्यादा लेते हो आपको दुकानदार कम करता है, दुकानदार खुद बोलेगा कि एक के लिए दाम कम नहीं करेंगे पर चार लोगे या पाँच लोगे तो कम कर देंगे। चलो अगर आपको तेल का एग्जाम्पल समझ में नहीं आया, कभी मार्केटिंग के लिए निकलो ना, हाँ सर, कभी शॉपिंग के लिए तो जरूर निकले होंगे, एस्प्लेनेड या गड़ियाहाट मार्केट, कोलकाता में रहते हो तो अगर, या फिर आप जहाँ से भी रहते हो, जहाँ पर भी रहते हो, जरूर कहीं ना कहीं मार्केट में जरूर जाते होंगे, जहाँ पर आप बार्गेन करके सामान भी खरीदते होंगे। जैसे ये भाई साहब यहाँ पर कपड़ा सेल कर रहे हैं, आप अगर ये सिंगल कपड़ा लोगे तो आपको शायद दाम बोलेगा पाँच सौ टका, लेकिन मैं आपको बताता हूँ कि आप पाँच कपड़ा लो यहाँ इनसे सिमिलर टाइप का, आप इनसे बार्गेन करो तो आपको कम कर देगा, लेकिन आप एक, एक कपड़ा लो ये पाँच सौ से कम नहीं करेगा। लेकिन जैसे जैसे आप दूसरा, दूसरा मानो कि ये, ये जो लेडीज हैं, मानो ये पहला वाला कपड़ा अपने लिए ले रहा है, सेकंड वाला अपने फ्रेंड्स के लिए ले रहे हैं, थर्ड वाला अपने बेटी के लिए ले रहा है, चौथा वाला घर पे रहेगा एक्स्ट्रा ले लेते हैं अगर दाम थोड़ा कम करेगा तो। कहना क्या चाहते हैं? कहना इतना चाहते हैं, कस्टमर का एंगल सोचो, दुकानदार का भी एंगल सोचो। दुकानदार नंबर ऑफ क्वांटिटी में एक्स्ट्रा प्रॉफिट करेगा, एक कपड़ा बेच के उसको शायद सौ टका प्रॉफिट करेगा वो, अगर सिंगल कपड़ा बेचेगा तो उसका प्रॉफिट रहेगा हंड्रेड रुपीज ओनली। बट अगर वो अपना प्रॉफिट मार्जिन थोड़ा कम करता है पर कपड़ा में, से फॉर एग्जांपल एट्टी रुपीज पर कपड़ा प्रॉफिट करेगा, तो उसका पाँच कपड़ा बिक जाएगा। तो पाँच कपड़ा में अगर एट्टी रुपीज पर कपड़ा पर, पर क्लोथ में वो प्रॉफिट रखता है तो वो चार सौ टका कमाएगा। तो दुकानदार ये सोचता है कि मैं ज्यादा बेचूँगा तो मेरे को ज्यादा मिलेगा।
लेकिन वो तब तक दे सकता है जब तक वो अपना फ़ायदा कर सकता है। अब ये तो सप्लायर का एंगल हो गया, लेकिन कस्टमर का एंगल क्या है? कस्टमर कम, ज़्यादा के लिए कम क्यों पे करना चाहता है? वन क्लोथ के लिए 500 दे रहा था, लेकिन जब वो पाँच कपड़ा ले रहा है या चार कपड़ा ले रहा है, तब वो पर कपड़ा में साढ़े चार सौ करके पे करना चाहता है। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि सेकंड, थर्ड, फोर्थ कपड़ा के लिए उसका यूटिलिटी कम है। सेकंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ कपड़ा के लिए उसका यूटिलिटी कम है, लेकिन पहला कपड़ा उसका ज़रूरत है, तभी वो दुकान में जाके रुका है। पहला कपड़ा उसका ज़रूरत है, ज़रूरत का चीज़ के लिए इंसान दाम देता है। लेकिन जब एक्स्ट्रा ज़रूरत होता है ना, जब यूटिलिटी कम हो जाता है, तब बंदा कम कम चाहते हैं, कम पे करना चाहते हैं। ये कंज्यूमर बिहेवियर है सर, और इसी बिहेव के कारण मार्केट में ये कॉन्सेप्ट देखने को मिलता है। आपको अगर अभी मानो अभी आपको घर पे पढ़ाई कंप्लीट होगा, जैसे अभी क्लास खत्म होगा, माँ बोलता है कि जा बेटा बाज़ार से आलू लेके आ, ठीक है, पोटैटो। तो आप बाज़ार जाते हो पोटैटो लेने के लिए, तो माँ आपको बोला कि भाई बेटा एक केजी आलू लाना आपको, और फिर ये भी बोला कि अगर सस्ता करेगा, माँ ने ऐसा बोल के दिया, सस्ता करेगा तो ज़्यादा ले लेना। तो आप दुकानदार के पास गए, दुकानदार आपको बोला थर्टी रुपीज के जी। आप बोले कि सस्ता करोगे तो कितना करोगे? तो बोला कि तीन केजी लोगे तो ट्वेंटी सेवन करके दे देंगे पर केजी का। क्वेश्चन इज़ दैट आप सेकंड या थर्ड के लिए क्यों जा रहे हो? वो आपके घर में अभी ज़रूरत नहीं है, लेकिन कल लगेगा, परसों लगेगा। लेकिन अगर दुकानदार कम करता है तभी जाके आप लोगे। आपका यूटिलिटी एक केजी का है सबसे ज्यादा, सेकंड थर्ड में आपका सेटिस्फैक्शन लेवल कम है। इसीलिए जैसे जैसे आपका सेटिस्फैक्शन कम था है, वैसे वैसे आप बार्गेन करके उसका दाम भी कम करते हो। लेकिन अगर आप हाईली सेटिस्फाइड रहते हो ना, तो आप बार्गेन ज्यादा देर तक कर नहीं पाओगे, आप दाम देके ही आ जाओगे। आई होप कि मैं आपको समझा पा रहा हूँ। बोलो सर, समझ में आ गया? चाहे वो ठीक है, चाहे वो सहारा का बात हो, सहारा का तो तुम्हें थोड़ा सा कहानी बनाया, ठीक है, ताकि जिंदगी भर याद रहे।
हाँ सर, सही समझ में आया।
बट आप आलू मार्केट जाओ या तेल मार्केट जाओ या कपड़ा मार्केट जाओ, जब भी हम लॉट में लेते हैं हम थोड़ा सस्ता कर लेते हैं, और यही प्रैक्टिस मार्केट में देखने को मिलता है। इस कॉन्सेप्ट का नाम है DMU, law of diminishing marginal utility. अच्छा, आप लोग मुझे बता सकते हो इस कॉन्सेप्ट के बारे में कौन से इकोनॉमिस्ट ने एक्चुअली डिफाइन किया? एनी आइडिया सर? इस कॉन्सेप्ट को बताने वाले इकोनॉमिस्ट का नाम क्या है?
ट्राई करो सर।
तो वो जो स्मिथ करके थे वो।
नहीं सर, ये अल्फ्रेड मार्शल सर का है। एडम स्मिथ के बाद उसी जमाने का है, थोड़ा कुछ दिन बाद आया है। एडम स्मिथ सबसे पहले आया, एडम स्मिथ के बाद अल्फ्रेड मार्शल सर ने आया। ये अल्फ्रेड मार्शल सर का है, ये भी क्लासिकल इकोनॉमिस्ट में ही गिना जाता है। He is also classical economist. इन्होंने सबसे पहले इस मैटर में बात किया। इसके ऊपर बातचीत करेंगे सर, ये कॉन्सेप्ट आएगा, एक चैप्टर आएगा सर, माने चैप्टर माने डिमांड के अंदर ही एक कॉन्सेप्ट आएगा theory of consumer behaviour, and उसके अंदर एक कॉन्सेप्ट आएगा मार्जिनल यूटिलिटी एनालिसिस। तब भी ये बात होगा फिर से, बट तब थोड़ा और भी डिस्कशन होगा। बट आज मैंने आपके साथ जो किया, मैं बोला था कि आज मार्जिनल यूटिलिटी पे बात हो सकता है, और हो गया, क्योंकि मेरे को तो पता था कि आज मैं ये टॉपिक बताने वाला हूं कि आखिर डिमांड का Downward slope क्यों होते हैं। इसके लिए चार रीजन काम आ गया सर। अच्छा, अब आप, आप बोलोगे कि सर लास्ट वाला पॉइंट के लिए डिमांड का Downward क्यों होता है? क्योंकि आप जैसे जैसे ज्यादा क्वांटिटी लेते हो वैसे वैसे कम दाम पे करना चाहते हो, जैसे जैसे ज्यादा क्वांटिटी लेते हो वैसे वैसे कम दाम पे करना चाहते हो। बात वही हुआ वापस कि दाम का कम होना एंड डिमांड का बढ़ना, ये दोनों बात मैच करना चाहिए, चाहे रीजन कुछ भी हो, चाहे रीजन सब्स्टिट्यूशन का हो, चाहे रीजन इनका इनकम इफेक्ट हो, चाहे रीजन नंबर ऑफ कंज्यूमर का हो, चाहे रीजन डीएमयू का हो, पर हर रीजन आपको एक जगह में लेके आएगा, और वो रीजन है कि दाम का कम होना एंड डिमांड का बढ़ना, और यही रीजन है डिमांड का Downward. आई होप कि ये गहराई आपको समझ में आया। हाँ बोलो सर, आया कि नहीं आया?
हाँ सर।
आया सर।
ठीक है, इसी तरह से समझते रहना और घर पे पढ़ते रहना। नेक्स्ट क्लास मैं आपको डिमांड कर्व के एक्सेप्शंस के बारे में बात करूंगा, ठीक है। वहां पर भी बहुत सारे अलग-अलग चीजों के बारे में डिस्कशन हो जाएगा, और फिर एक्सपेंशन कॉन्ट्रैक्शन के बारे में बात करूंगा। फिर धीरे-धीरे जैसे-जैसे क्रोनोलॉजिकली बढ़ना चाहिए उसी तरह से बढ़ते जाएंगे। तब तक घर पे जिन लोगों का प्रीवियस लेक्चर्स मिस है वो लोग प्रीवियस लेक्चर्स को थोड़ा करके रखें, ठीक है। मैं इंट्रोडक्शन ऑफ इकोनॉमिक्स का भी कुछ क्लास शेयर करके रखूंगा, जो लोगों का इंट्रोडक्शन लेवल डिस्कशन थोड़ा जानना है, इकोनॉमिक्स का कोई आइडिया नहीं है, वो इंट्रोडक्शन लेवल पढ़ के इकोनॉमिक्स का एकदम बेसिक लेवल आइडिया ले सकते हो। ये एडम स्मिथ, अल्फ्रेड मार्शल, ठीक है, लियोन एंड रॉबिन्स, ठीक है, माइक्रो मैक्रो इकोनॉमिक्स का डिफरेंस, ठीक है, इकोनॉमिक्स प्रॉब्लम क्या है, तीन तरह का इकोनॉमी क्या होता है, प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व क्या होता है, इसके बारे में कुछ क्लासेस हैं, थोड़े पुराना क्लासेस हैं, मैं शेयर करूँगा, आप चाहो तो करके रख सकते हो। इसमें क्या होगा, आपका इकोनॉमी का एक ओवरऑल डेवलपमेंट हो जाएगा और नॉलेज भी गैदर हो जाएगा। चाहो तो कर सकते हो, ऐसे अदरवाइज मेरे साथ साथ भी चल सकते हो जैसे चल रहे हो, it's full only depend on you. Okay, तो नेक्स्ट क्लास में बाकी चर्चा करेंगे, तब तक घर पे क्या करना है, जो मैंने पढ़ा दिया इसको प्रैक्टिस करना है, और आग, अगले क्लास में मिलते हैं सर, ठीक है। शुभंकर, सोमनाथ, बोलो सर, ठीक है जी, ओके फिर good night sir.
Hello hello sir आवाज़ नहीं आ रहा क्या सर? हेलो।
हाँ सुमित बोलो।
तो तब से बोल रहा हूँ आवाज़ नहीं दे रहा। हाँ सर।
नहीं अब अब अभी मिला आवाज, इतना देर से नहीं मिल रहा था।